हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज होने वाली है आप लोगों की MATHS NUMERICAL की मैराथन क्लास। देखिए आपके एग्जाम में जो मैथमेटिक्स आएगा उसमें आधे पोर्शन में आपकी पेडागोजी आती है, आधे में आपके न्यूमेरिकल का सेक्शन आता है। तो पेडागोजी की मैराथन क्लास मैं आप लोगों के लिए करवा चुका हूं, आप लोगों ने नहीं देखी तो उसको जाके देख लेना, वो प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, वरना यूट्यूब के ऊपर सर्च मारा करो उसके अंदर आपको मिल जाएगी। आज मैं कराऊंगा आपको न्यूमेरिकल की आपकी मैराथन क्लास। जितनी टाइप के क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल के पूछे जाते हैं, यार मुझे ऐसा लगता है शायद CTET का एग्जाम ऐसा एग्जाम होगा जिसके अंदर आपकी सबसे आसान मैथमेटिक्स देखने को मिलती है, बहुत ही आसान आती है। ठीक है, तो आज की वीडियो के अंदर मैंने एक एक करके सभी आपकी टाइप ली हुई है, उनसे रिलेटेड काफी क्वेश्चन आपके लिए लिए हुए हैं और लगभग इसी प्रकार के क्वेश्चन भी हर बार आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। देखिए आपसे मैं एक बात कहूं, पेडागोजी के अंदर बाई चांस आपका एक दो नंबर कट सकता है, बट ये आपके न्यूमेरिकल इतने आसान आते हैं, यहाँ पर आपका एक भी एक दो नंबर कटने की संभावना नहीं रहती, पूरे में से पूरे बच्चे यहाँ पर स्कोर करते हैं। ठीक है, आज मुझे जो टाइम लगा है उस टाइम लगा है इस आपकी पीपीटी को इस प्रकार से डिजाइन करने के लिए, ताकि आप लोगों को ऐसा बोरिंग फील आ, मतलब ना हो सके। देखिए आप सभी को पता है मैथमेटिक्स से बहुत से लोग भाग जाते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स के नेचर के अंदर ही पढ़ा हुआ है हम लोगों ने कि बच्चों का इसके प्रति डर, तो डर जो बच्चे का इसके प्रति रहता है, आज मैंने पूरी कोशिश करी, पूरा टाइम लगाया कि आज पूरा पीपीटी को ऐसा डिजाइन करवाऊंगा कि बच्चों को ऐसा फील आए कि हाँ यार हमें मजा आ रहा है। तो मैं आपको पढ़ाऊंगा भी आपको जिस हिसाब से अपना पढ़ाता हूं और साथ में आप साथ ही साथ आपको इंटरेस्ट भी आता जाएगा जो मैंने आज आपकी पीपीटी बनाई है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज आपकी maths marathon class की। देखिए मैंने सभी मैराथन क्लास अपनी दे दी, मैंने आप लोगों से प्रोमिस किया था कि आपको सभी मैराथन क्लास दूंगा। मैंने आपको सीडीपी की मैराथन क्लास दी, मैंने आपको ईवीएस की मैराथन क्लास दी, अलग अलग दी, मैंने आपकी कंटेंट की अलग दी, पेडागोजी की अलग दी। उसके अलावा मैंने आपकी हिंदी की मैराथन क्लास मेरी कंप्लीट हो गई। उसके अलावा मैथमेटिक्स की आज कंप्लीट हो जाएगी, ये भी मैंने अलग अलग दी, एक पेडागोजी दी, एक आपको कंटेंट वाली मैराथन क्लास दी। ठीक है, उसके अलावा मैंने आपको एसएसटी की पेडागोजी की मैराथन क्लास दे दी। अब एक मैराथन क्लास आपकी इंग्लिश की ओर बची है, उसको मैं कल आपको दे दूंगा। तो जो मैंने आप लोगों से प्रोमिस किया था उस प्रोमिस को मैंने निभा दिया। अब आगे पूरी तैयारी आप लोगों के हाथ में, आप लोग कैसे तैयारी यहां पर करते हो। ठीक है, चलिए आज शुरू करते हैं मैथमेटिक्स की क्लास को। साथ ही जो बच्चे नए आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि CTET के बाद भी आप लोगों को आना अपने पास ही है। ठीक है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए बढ़ते हैं भाई एक एक करके। सबसे पहले हम लोग क्या काम करेंगे, आ, सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम लोग आ, जो टॉपिक जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और फिर उनसे रिलेटेड हम लोग लेंगे यहाँ पर क्वेश्चन लेंगे। ठीक है, तो एक एक करके हम लोग यहाँ पर इसकी शुरुआत करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर आ गया पहला टॉपिक जो आपके सामने है। और देखिए पहला टॉपिक आपके सामने जो दिया है, ठीक है, जी सभी को गुड इवनिंग, मैं ठीक हूं, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। ठीक, पहला टॉपिक जो आपके सामने दिया हुआ है वो आपका सिमेट्री का, यानी सममिति का टॉपिक आपको दिया हुआ है। मैंने कहा कुछ आपके ऐसे टॉपिक रहते हैं, एक नंबर का आपके न्यूमेरिकल में आता है, एक नंबर का आपका पेडागोजी के अंदर देखने को मिलता है। उसी के अंदर जो आपका सिमेट्री है, सममिति है, तो ये भी आपका एक नंबर का मैंने पेडागोजी वाली मैराथन क्लास में करा दिया, एज आप एक आज आपका न्यूमेरिकल वाली क्लास के अंदर कराऊंगा। सिमेट्री ऑलरेडी मैं आपको बता ही चुका हूं। सिमेट्री क्या होती है, वो आपकी जो एक काल्पनिक रेखा बोल दीजिए जो आपने किसी भी ऑब्जेक्ट को, किसी भी चीज को दो बराबर भागों में काटती है, यही तो आपकी सिमेट्री होती है ना। जैसे वो आपकी मैथ्स वाली पेडागोजी में मैंने क्या लिखा था, मैंने कोई वर्ड लिख दिया, एम लिख दिया मैंने, ठीक है, तो एम को जो दो बराबर भागों में काट दे, ये काट दिया, दो बराबर भागों में काट दिया एम को, तो क्या होती है, सिमेट्री होती है, सममिति होती है। एक और एग्जांपल पेडागोजी वाली क्लास के अंदर बताया था, ये था आपका दिल। <laughs> तो दिल को जो दो बराबर भागों में काट दे तो ये हो जाती है आपकी सिमेट्री, यानी कि सममिति आपको देखने को मिलती है। तो सिमेट्री तो आप लोग उसके अंदर भी समझ गए। आज की वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे सिमेट्री के टाइप्स, सममिति के प्रकार के ऊपर हम लोग एक एक करके नजर डालेंगे, क्योंकि सममिति के प्रकार यानी कि सिमेट्री लाइन के जो आपके टाइप्स होते हैं, यहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाता है। ज्यादा इसके अंदर डिटेल में मत पढ़ना, ना ही पढ़ने की जरूरत होती है, क्योंकि आसान आता है। जो चीज आपके सामने मैं आपको बता रहा हूं, वर्बली बता रहा हूं, उसको समझना, बस इतना आप लोगों के लिए काफी रहेगा। ठीक है, चलिए भाई एक एक करके अब समझ लेते हैं। I hope आप लोग सब यहां पर आ गए हैं। ठीक है भाई, शुरुआत कर लेते हैं अब अब आपकी क्लास की। सबसे पहले सिमेट्री का टाइप आपको दिया हुआ है लीनियर सिमेट्री, यानी कि आपकी रेखिक सममिति होती है जो आपके किसी भी ऑब्जेक्ट को दो बराबर भागों में काटती है और मतलब दोनों भाग आपके एक मिरर जैसे दिखते हैं। जैसा आपके सामने एक स्क्वायर दिया हुआ है, ये क्या दिया हुआ है आपके सामने एक स्क्वायर दिया हुआ है, तो इसको अपना क्या काम कर दिया, दो बराबर भागों में इसको काट दिया। ठीक है, और काटने के बाद आपकी कैसी दिखेगी, मिरर इमेज, यानी शीशे दर्पण जैसी इमेज यहां पर आपको देखने को मिलेगी। जैसा मान लीजिए मैंने एक और वर्ड लिख दिया, मैंने लिख दिया यहां पर एच, ठीक है, तो एच क्या इसको दो बराबर भागों में काटेगी, एच को या क्या ये दो बराबर भागों में काटेगी, काट देगी और आपकी इमेज कैसी दिखेगी, आपकी दर्पण जैसी यहां पर इमेज देखने को मिलेगी। ठीक है, ठीक है भाई, हाँ इंग्लिश की कल होगी, कल आठ बजे आपकी इंग्लिश की होगी, फिर आपकी मैथ्स का जो सिलसिला है वो यहाँ पर खत्म हो जाएगा। अगली आपकी रोटेशनल सिमेट्री। रोटेशनल सिमेट्री का सिंपल सा समझना है कि जो कोई वस्तु घूमती है और घूमने के बाद भी पहले जैसी दिखती है, ठीक है, तो आपकी रोटेशनल सिमेट्री के अंदर आ जाएगी, यानी वो सिमेट्री आप इसको कितना भी घुमा लीजिए सेम एज it is आपकी वही आएगी जैसा आपका स्टार होता है, घुमा के देख लो आपका सेम ही आएगा आपका। ठीक है, तो रोटेशनल सिमेट्री इसके अंदर आपकी हो जाएगी। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूं आपका ट्रांसलेशनल सिमेट्री की बात करता हूं, स्थानांतरण सममिति की यहाँ पर बात करता हूं। यहां पर किसी भी ऑब्जेक्ट को मतलब उसका शेप या उसका रूप बदले बगैर अगर उसकी डायरेक्शन को, सिमेट्री को एक दूर तक ले जाया जाए, जैसे यहां पर दीवार की ईंटें लगी हुई है और यहां पर मैं यहां पर एक लाइन को कहीं तक भी इसको लेकर जा सकता हूं, तो यहां पर ये आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी हो जाएगी ट्रांसलेशन सिमेट्री यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा अगर मैं बात करूं आपकी रिफ्लेक्शनल सिमेट्री, वो सिमेट्री जब वो किसी दो चीजों को बराबर भागों में काटती है तो उसका जो स्वरूप है वो कैसा होता है, फ्लिप हो जाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए तितली है, दो बराबर भागों में काट दिया तो ये उसके स्वरूप को बदले बिना आपका फ्लिप टाइप हो जाता, मुड़ जाता आपका, ठीक है। दिल को काट के देख लो, इसको काट के देख लो, कागज जो आपके पास उसको काट के आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो ये आपके सिमेट्री के कुछ टाइप्स थे जो मैंने आपको बताए। अब जरा एक एक करके देखते हैं कि किस किस के अंदर कितनी सिमेट्री देखने को मिलती है, क्योंकि आपके एग्जाम में ज्योमेट्रिकल फिगर दे दी, फिर पूछ ले इसके अंदर कितनी सिमेट्री है। कभी आपको इंग्लिश जो अल्फाबेट होते हैं, जो खासकर इंग्लिश के अल्फाबेट होते हैं, उनके अंदर आपका पूछ लेता है उसकी उसके अंदर कितनी सिमेट्री है। पिछली बार ऑनलाइन एग्जाम में इतने क्वेश्चन इन्होंने एग्जामिनर ने पूछे, सिमेट्री से संबंधित बेतुके क्वेश्चन पूछे, ठीक है। चलिए देखते हैं। अब देखिए सामने आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, पहले आपको लिया हुआ है रोम्बस यानी कि समचतुर्भुज। तो समचतुर्भुज के अंदर आपकी कितनी सिमेट्री लाइन है, दो है आपकी, एक ये हो गई, एक आपकी ये हो गई, ठीक है। अगर बात करें आपकी काइट पतंग, तो पतंग के अंदर कितनी सिमेट्री लाइन दिख रही है, तो एक ही दिख रही है जो दो बराबर भागों के अंदर इसको यहां पर काट रही है, ठीक है। उसी प्रकार से स्क्वायर, स्क्वायर के अंदर कितनी सिमेट्री है, चार यहां पर सिमेट्री है। ये तो एग्जाम में भी पूछा गया था ये वाला भी, ठीक है। तो देखिए ये आपका स्क्वायर है, एक तो आपकी ये वाली काट देगी, एक आपकी ये वाली काट देगी, एक आपकी ये वाली काट देगी, एक आपकी ये वाली काट देगी। तो कितनी सिमेट्री लाइन हो गई आपके स्क्वायर के अंदर, चार यहां पर सिमेट्री लाइन हो गई आपकी, ठीक है। अच्छा पीपीटी बढ़िया लग रही है ना आज आपको? <laughs> ये मैंने आज भाई मैंने कहा यार मैथ से लोग भागते हैं, बहुत भागते हैं, और खासकर न्यूमेरिकल से तो पता नहीं कितना डर जाते हैं, जबकि पंद्रह नंबर का सेक्शन रहता है। मैंने कहा आज इनका थोड़ा दिमाग सही करा जाए, इनका पूरा इंटरेस्टिंग तरीके से आज ये पढ़े, क्योंकि मन तो लगता है पढ़ने में, लेकिन पीपीटी और शानदार हो जाएगी तो और बढ़िया इनको लगेगा, ठीक है। तो आज आपकी पूरी मेहनत इसके लिए की गई है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं रेक्टेंगल। रेक्टेंगल के अंदर कितनी सिमेट्री है, सामने दिख रहा है दो है आपकी, एक तो आपकी ये रही, एक आपकी ये रही, दो सिमेट्री होगी। उसके अलावा अगर मैं बात करूं इक्विलेटरल ट्रायंगल के अंदर आपकी तीन सिमेट्री होती है, एक आपकी जो इसको बीच में से काटती है और दो आपकी ये यहां पर सिमेट्री हो गई। उसके अलावा आपकी रेगुलर जो आपका पेंटागन होता है, पंचभुज होता है, इसके अंदर आपकी पांच सिमेट्री रहती है। यहां से कई क्वेश्चन आपके एग्जाम आए कि पर्टिकुलर किसके अंदर कितनी सिमेट्री है, किसके अंदर कितनी सिमेट्री है, आप लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के अंदर देखना, ठीक है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं पैरेललोग्राम की बात करूं तो इसके अंदर आपकी कोई सिमेट्री नहीं होती, कोई सममिति लाइन नहीं होती जिसको काट सकती है। उसके अलावा आपके ट्रेपीजियम के अंदर कोई आपकी सिमेट्री नहीं होती। अगर मैं बात करता हूं आपके सर्कल की, या सर्कल के अलावा इंग्लिश का एक और अल्फाबेट होता है जो होता है आपका ओ, तो इनके अंदर आपकी अनगिनत यानी अनंत आपकी कह सकते हो, इसके अंदर आपकी इन्फिनिट आपकी लाइंस होती है, कितने भी आप लोग इसके अंदर खींच लीजिए, ठीक है, जितना मन करे आप लोग इसके अंदर खींच सकते हो जब तक मेरा बोर्ड ना भर जाए। तो इसके अंदर आपकी इन्फिनिट टाइम तक आपकी सिमेट्री होती है, ठीक है। यहां तक आप लोगों की समझ में आ गया। अब जरा मैं बात कर लेता हूं जो आपके अल्फाबेट होते हैं, तो अल्फाबेट के अंदर कितनी कितनी सिमेट्री होती है, क्योंकि आपके एग्जाम में ज्योमेट्रिकल फिगर के अंदर कितनी सिमेट्री होती है वहां से क्वेश्चन पूछा, और जो इंग्लिश के जो अल्फाबेट होते हैं उसके अंदर कितनी सिमेट्री होती है उससे यहां पर क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिला, ठीक है। अब जरा इनके बारे में हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं, ठीक है।
चलो भाई अब इसके ऊपर यहाँ पर नजर डालते हैं, पूरा का पूरा ध्यान भाई इसके ऊपर लगा लो, ठीक है। आपस में बात करने में वो आप लोग लगे हो, ठीक। चलिए बात करते हैं। अब सबसे पहले बात करते हैं इंग्लिश के अल्फाबेट की। देखिए आपके सामने ए दिख रहा है तो इसको एक जो दो बराबर भागों में काट रही है तो इसके अंदर आपकी कितनी सिमेट्री लाइन होगी, एक हो गई आपकी। बी को एक काट रही है तो बी के अंदर कितनी सिमेट्री लाइन होगी, बी के अंदर भी आपकी एक हो गई। सी के अंदर ए हो गई, डी को एक ही काट रही है, ई को एक काट रही है, एफ को नहीं काट रही तो एफ के अंदर कितनी सिमेट्री लाइन है, जीरो। जी के अंदर कितनी सिमेट्री लाइन है आपकी, जीरो है। एच को कितनी काट रही है, एच को दो काट रही है तो दो। आई को आपकी दो काट रही है, जे को कोई नहीं काट रही, जीरो। ठीक उसी प्रकार से के एक हो जाएगी, एल जीरो हो जाएगी, एम ऊपर ही मैंने आपको बता दिया एक, एन जीरो। ये जो आपका ओ है, ओ के अंदर आपकी इन्फिनिट होती है, जो आपकी सिमेट्री लाइन होती है, जो आपका सर्कल हो गया या ओ हो गया, इनके अंदर आपकी इन्फिनिट होती है। सेम उसी प्रकार से आपका सीक्वेंस दिया होता है कि पर्टिकुलर किसके अंदर कितनी सिमेट्री लाइन होती है। भाई इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इस पूरे का पूरे का मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं, इस पूरे का स्क्रीनशॉट ले लो और इसके अंदर अपना देख लेना कि इसके अंदर कितनी सिमेट्री लाइन होती है, क्योंकि एग्जामिनर ने यहां से क्वेश्चन पूछे हुए और ज्योमेट्रिकल फिगर से आपके क्वेश्चन पूछे हुए हैं। अगर इसके अंदर आप लोग एक चीज और देखोगे, इसके अंदर कुछ अल्फाबेट ऐसे रहते हैं जिसके अंदर आपकी रोटेशनल सिमेट्री भी आपको देखने को मिलती है। कौन सी? जिसके अंदर आपकी रोटेशनल सिमेट्री भी आपको देखने को मिलती है। क्या आप लोग बता सकते हो किसके अंदर, किसके अंदर देखने को मिलती है? जैसे अगर मैं कुछ लूं यहां पर, जैसे मान लीजिए मैंने यहां पर आपका एच ले दिया, तो क्या एच के अंदर आपकी रोटेशनल सिमेट्री होगी या नहीं होगी? बताइए जरा कमेंट बॉक्स में बताइए, क्या इसके अंदर होगी या नहीं होगी आपकी रोटेशनल सिमेट्री? बताइए, रोटेशनल सिमेट्री होगी, बिल्कुल होगी भाई। रोटेशनल सिमेट्री इसके अंदर आपकी हो जाएगी। और किसके अंदर हो जाएगी आपकी? ओ के अंदर आपकी रोटेशनल सिमेट्री आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। इसके अलावा आपकी किसके अंदर देखने को मिलती है? आ, एच के बाद आपकी आई के अंदर आपकी रोटेशनल सिमेट्री देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा एन के अंदर रोटेशनल सिमेट्री देखने को मिल जाएगी। एक्स के अंदर आपकी रोटेशनल सिमेट्री आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो कुछ ऐसे अल्फाबेट है जिसके अंदर आपकी रोटेशनल सिमेट्री देखने को मिलती है। अगर एग्जामिनर सिंपल पूछे कि बताइए एफ के अंदर कितनी रोटेशनल सिमेट्री है, भाई एक भी नहीं है, कटी नहीं रहा। अगर एग्जामिनर पूछे बी के अंदर कितनी रोटेशनल सिमेट्री है, देखो बी को दो बराबर भागों में काट दिया तो आपकी कितनी रोटेशनल, कितनी सिमेट्री है, एक आपकी सिमेट्री है, ठीक है। तो इस प्रकार से सिमेट्री के जो ज्योमेट्रिकल के अंदर, ज्योमेट्रिकल फिगर्स के अंदर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो देखे आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, जो अल्फाबेट के अंदर पूछे जाते हैं वो सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, जो आपके सिमेट्री यानी सममिति से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए इसके ऊपर यहां पर हम लोग नजर डालते हैं, ठीक है। सर सही से नहीं दिख रहा है यार, वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लो। एक तो इतनी बढ़िया आज आप लोगों के लिए पीपीटी बना के लाए हो, उसके बावजूद भी आप, ठीक है। चलिए इसके ऊपर देखते हैं और पोल दे दो भाई इनको, और वीडियो को जितना हो सके भाई अपने ग्रुप के अंदर अभी शेयर करके आ जाओ और शेयर कर दो वीडियो को, ताकि दूसरे बच्चे भी देख सके, उनका एग्जाम भी पास हो सके, ठीक है। वरना इस हिसाब की पीपीटी इस हिसाब का आपको नहीं मिलेगा जिस हिसाब से कराई जा रही है, ठीक है।
चलिए देखते हैं अब आपके सामने क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन। यहां पर दिया हुआ है आपके सामने ज्यामितीय आकारों, यानी जो आपकी ज्योमेट्रिकल शेप्स होती है, कौन कौन सी ज्योमेट्रिकल शेप्स है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, पैरेललोग्राम है, रोम्बस है, रेक्टेंगल है और स्क्वायर है। तो आपको बताना है इनमें से किन आकारों की दो सममिति रेखाएं होती है, दो आपकी सिमेट्री लाइन होती है। अब देखो सारी ज्योमेट्रिकल फिगर्स मैंने आपको ऊपर बता दी, किसके अंदर आपकी कितनी होती है, किसके अंदर आपकी जीरो होती है, किसके अंदर एक होती है, किसके अंदर दो होती है, किसके अंदर पांच होती है। तो सभी की सभी ऊपर मैंने आपको बता दी। अब मुझे बताओ कि दो सिमेट्री लाइन, दो सममिति रेखा किसके अंदर आपको देखने को मिलती है। ऑप्शन सामने आपकी स्क्रीन पर है, इक्विलेटरल ट्रायंगल और parallelogram, rhombus and parallelogram, rectangle and rhombus या स्क्वायर एंड रेक्टेंगल के अंदर आपको देखने को मिलती है। बताओ किसके अंदर दो सिमेट्री लाइन आपको देखने को मिलती है, जल्दी से आंसर बताइए आप लोग, ठीक है। सी थर्ड के साथ आप लोग जा रहे हो, आयत और समचतुर्भुज, कितना रेक्टेंगल और आपका समचतुर्भुज, ठीक है। क्या बना ये मेरा समचतुर्भुज, तो इसको दो बराबर भागों में काटते, ये काट दिया भाई आपकी दो बराबर भागों में काट दिया, तो आपका रेक्टेंगल और आपका रोम्बस हो जाएगा आपका। बिल्कुल ठीक आपने बताया, दो सिमेट्री लाइन आपके इसके अंदर देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ज्योमेट्रिकल शेप्स के अकॉर्डिंग कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपने समझ लिया। अब सामने एक क्वेश्चन आपके अल्फाबेट से लिया हुआ है, अब आपको बताना है कि निम्न अक्षर समूहों में से किस एक में से केवल एक सममिति रेखा है। आपको बताना है इनके अंदर किस किसके अंदर सिर्फ एक आपकी सिमेट्री लाइन है। क्या वो बी आई एच के अंदर है, क्या सी जी यू के अंदर है, डी ई एम के अंदर है या फिर एन ए बी के अंदर है। बताओ इनमें से कौन सा वो पेयर है, कौन सा ग्रुप है जिसके अंदर सिर्फ आपको एक सिमेट्री लाइन देखने को मिलेगी, ठीक है। पोल आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, जल्दी से बताइए, ठीक है। ठीक है आज बबल दिख रहा है, बबल कहाँ दिख, अच्छा बवाल दिख, अच्छा मैं बवाल दिख रहा हूँ <laughs> अच्छा ठीक है भाई, चलो भाई इसके अंदर लगाती सर, मैं सोच रहा बबल कहाँ से आ गया, उसने लिखा आज बवाल दिख रहे हो सर। <laughs> बताओ किसके अंदर आपकी एक सिमेट्री लाइन। देखो डी को ये मैंने एक बराबर भागों में काट दिया, ई को ये मैंने बराबर भाग में काट दिया, एम को ये मैंने एक बराबर भागों में काट दिया, तो एक सिमेट्री लाइन किसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, डैम डी ई एम के अंदर एक सिमेट्री लाइन आपको देखने को मिल जाएगी। ऊपर मैंने पूरी फिगर आपको बता दी कि किन किन के अंदर आपकी एक रहती है, जीरो रहती है, इसलिए मैंने कहा इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना, यहां से आपको पता लग जाएगा किसके अंदर एक रहती है, जीरो रहती है, दो रहती है, वो सब यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए ये आपका पहला कंसेप्ट हुआ। एक और क्वेश्चन बचा भाई इसका, फिर उसके बाद मैं अगले कंसेप्ट की ओर आपको लेकर चलूंगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित अक्षरों में से किसमें कोई रेखिक सममिति नहीं होती, किसके अंदर आपकी कोई भी सिमेट्री लाइन आपको देखने को नहीं मिलती। बी अभी तो यार अभी बता दिया, ठीक है, तो बी के अंदर तो आपको देखने को मिलती है, दो बराबर भागों में काट दिया। एक्स एस ओ टी में से बताओ किसके अंदर आपकी कोई भी सिमेट्री लाइन आपको देखने को नहीं मिलेगी। बताइए इसका सही आंसर आप लोगों का क्या है, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है।
हाँ थर्ड थर्ड थर्ड, दोबारा थर्ड के साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है। तो थर्ड कौन सा है? एस, बिल्कुल ठीक बात है, इसके अंदर कोई आपकी सिमेट्री लाइन नहीं है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था, जो आपके जैसे मान लीजिए आई हो गया, या उसके अलावा आप लोग क्या ले सकते हो, ए के ओ के अंदर ज्यादा हो जाएगी, तो ये मैंने आपको कुछ बताए थे। तो एक्स भाई आपका दो में काट दिया, टी आपका ए में काट दिया, एस नहीं कटेगा, तो एस के अंदर कोई भी आपकी सिमेट्री लाइन नहीं होगी, आंसर आपका थर्ड यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला टॉपिक हमारे सामने स्क्रीन पर आ गया। कितना जल्दी हम लोगों ने पहला टॉपिक निपटाया, उसी प्रकार से तेज स्पीड से सारे टॉपिक विद क्वेश्चन आंसर के साथ हम लोग यहां पर निपटाएंगे। अगला टॉपिक जो सामने आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है वो आपका एलसीएम और एचसीएम का, एचसीएफ का। डेफिनेटली जितने भी मैं टॉपिक करा रहा हूं, एक एक टॉपिक आपके एग्जाम में जरूर आना है। मैंने लिया आज की वीडियो के अंदर आपके लगभग ग्यारह टॉपिक, और ग्यारह टॉपिक से मान के चलिए दस नंबर आपके कहीं नहीं गई नहीं में से, ठीक है। अब थोड़ी सी मेहनत आप लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर जाते हो, पूरे पंद्रह में से पंद्रह आपके आ जाएंगे, क्योंकि आपके इसी प्रकार का आसान मैथ्स आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो एलसीएम और एचसीएफ का क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर लिया हुआ है। अब सभी को पता है, आपको मुझे तो बताने की जरूरत नहीं है एलसीएम कैसे लिया जाता है, ये एचसीएफ कैसे लिया जाता है, ये तो कोई नई चीज नहीं है जो आपको बताई जाए, ठीक है। अब देखिए इसको पर नजर डालते हैं यहाँ पर एलसीएम और एचसीएफ से किस प्रकार का क्वेश्चन यहां पर देखने को मिलता है। देखिए ये बड़ा सदाबहार क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ऐसा है जो CTET वालों का बहुत पसंदीदा क्वेश्चन आपका, और बहुत बार आपको देखने को मिलता है। क्या क्वेश्चन आपका कि पंद्रह, बीस तथा पच्चीस के सबसे छोटे सार गुणज, यानी कि आपका पूछा है स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल पूछा है, और सबसे बड़े आपके सार गुणनखंड यानी कि आपका हाईएस्ट कॉमन आपको फैक्टर पूछा हुआ है, तो इनका अंतर दे दिया। ये भाई साहब क्या काम करता है एग्जामिनर, सिर्फ यहां पर आपको नंबर चेंज कर देगा, और यहां पर कभी अंतर पूछ लेगा, कभी इनका जोड़ पूछ लेगा, कभी इनका गुणनफल पूछ लेगा, एक चेंज यहां पर करता है बस, और उसके अलावा ये कुछ नहीं करता। और बहुत फेवरेट क्वेश्चन आपके ये सीबीएसई वालों का। अब देखो मैंने आपको बताया हुआ है, जब भी आपको किसी भी नंबर का सबसे छोटा सार गुणन यानी कि आपका स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल पूछे तो उन नंबर का आपको एलसीएम निकाल देना है, और जब भी आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर पूछे यानी कि आपके सबसे बड़े सार गुणनखंड पूछे तो उस नंबर का आपको एचसीएफ निकाल देना है, ठीक है। तो चलो निकाल लेते हैं, निकालने के बाद आपको देखते हैं क्या निकल कर आता है। तो पंद्रह, बीस और पच्चीस का एलसीएम निकालो, किसका, पंद्रह का, बीस का और पच्चीस का एलसीएम यहां पर निकालना है। चलो भाई निकालते हैं, यहां पर एलसीएम पांच से काट देता हूं, पांच तिया पंद्रह, पांच चौक बीस, पांच पंजे पच्चीस। अब किससे कट जाएगा भाई आपका, अब किसी से नहीं कटेगा आपका, पांच चौक बीस, बीस तिया साठ और साठ पंजे तीन सौ, साठ पंजे क्या हो जाएगा, एलसीएम कितना निकल कर आ गया, एलसीएम निकल कर आ गया हमारा तीन सौ एलसीएम निकल कर आ गया। अब हम लोग निकालते हैं यहां पर एचसीएफ, एचसीएफ निकालते हैं। अब एचसीएफ के लिए हमें वो बड़ी से बड़ी नंबर लेनी पड़ती है जो इन संख्याओं को यहां पर काट देगी, वो हमें एचसीएफ के अंदर यहां पर लेना है। बताओ ऐसा क्या नंबर होगा जो पंद्रह, बीस और पच्चीस को काट दे, बड़ा सा बड़ा नंबर क्या हो सकता है, पांच हो सकता है, पांच काट देगा इसको यहां पर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा यहां पर, पांच तो पंद्रह, पांच चौक बीस, पांच पंजे पच्चीस, तो पांच हो जाएगा।
अब इसने एग्जामिनर ने पूछा है कि आपके स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का अंतर पूछा है। तो देखिए यहाँ पर आपका 300 आ गया, यहाँ पर आपका 5 आ गया, 300 में से 5 गए, आंसर क्या बच गया आपका? आंसर बच गया आपका 295। बिल्कुल सही, आप लोग सही जा रहे हो, 300 में से 5 गए आपके 295 बन जाएंगे, आंसर आपका बिल्कुल ठीक है यहाँ पर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मेरे ऊपर ज्यादा कमेंट मत मारो सर, आप स्मार्ट लग रहे हो, ठीक है, मुझे पता है ये वाली बात, बताने की जरूरत नहीं है। <laughs> मजाक कर रहा हूं भाई, इसके ऊपर नजर डालो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर दे दिया, 96 के सभी गुणनखंडों का योगफल पूछ लिया। मतलब यहां पर जितने भी आपके फैक्टर्स है 96 के, उनका जोड़ पूछ लिया। एक क्वेश्चन ये भी आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, बस भाई साहब यहां पर नंबर को चेंज कर देगा, कभी 100 लिखता है, 150 लिखता है, इस प्रकार से नंबर देखने को मिलते हैं। तो बताओ इसके 96 के फैक्टर कर लो, चलो 96 के फैक्टर करते हैं, जैसे छोटे बच्चे फैक्टर करते हैं, ठीक है। चलो करते हैं 96 के फैक्टर। बताओ भाई क्या क्या होंगे इसमें, तो मेरा साथ दो आप लोग। <laughs> मल्टीप्लाई करके काटना पड़ेगा। एक से कट जाएगा, दो से कट जाएगा, उसके अलावा आपका तीन से कट जाएगा, ठीक है, चार से कट जाएगा, छह से कट जाएगा, छह कम छह, छह से नहीं कटेगा। उसके अलावा आपका आठ से कट जाएगा, बारह से कट जाएगा, बारह के अलावा और किससे कट जाएगा, सोलह से भी आपका कट जाएगा, ठीक है, सोलह से कम छियानवे, चौबीस से आपका कट जाएगा, चौबीस के अलावा आपका बत्तीस से कट जाएगा, बत्तीस के अलावा आपका किससे कट जाएगा, अड़तालीस से कट जाएगा, और फिर छियानवे से तो कट ही जाएगा। अच्छा इनमें से बताओ क्या और भी कोई नंबर कट रहा है क्या जो आपके 96 को यहां पर काटते हो, इसके जो आपके फैक्टर हो, इनमें से जल्दी से बताइए, ठीक है। कोई और इसके अलावा है भाई? मेरे तो पूरे आगे छह रह गया। <laughs> अच्छा हाँ, छह कम छह, छह छह छत्तीस, हाँ भाई छह भी रह गया, बिल्कुल ठीक बात है। और देख के बता दो कोई और बचाओ तो, और भी बताओ इसके अंदर, ठीक है। बारह हो गया अपना। चलो भाई, मतलब मेरे ख्याल से ज्यादातर ये लग रहे हैं, छह मुझे एकदम ध्यान नहीं आया क्योंकि छह से भी ये कटता है। अब इनका योग कर लो, सभी का सम कर लो। तो चलो भाई सभी का सम करते हैं, दो और एक तीन, तीन और तीन छह, छह चार दस, दस आठ अठारह, अठारह दो बीस, बीस छह छब्बीस, छब्बीस चार तीस, तीस दो बत्तीस, बत्तीस आठ चालीस, चालीस छह छियालीस, छियालीस और छह, छियालीस और छह हो जाएगा बावन, बावन का दो हासिल ले ले एक, ठीक है। <laughs> तो ये लिए हासिल पांच और एक छह, छह एक सात, सात दो नौ, नौ तीन बारह, बारह चार सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, तो क्या हो जाएगा टू फिफ्टी टू। आंसर आपका थर्ड आंसर यहां पर सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने इसको फैक्टर को यहां पर निकाल दिया, ठीक है। तो ये फैक्टर निकालने का तरीका है। ऐसे ही आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन आते हैं, ऐसी मरे मरे से क्वेश्चन। दुनिया का सबसे आसान आपका CTET का एग्जाम है जिसमें आपके क्वेश्चन इस प्रकार के देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये देखो भाई, ये सदाबहार, जैसा आपका एलसीएम एचसीएफ वाला पूछा जाता है, ये भी आपका सदाबहार है। बस पता नहीं कोई कोई आ, ऐसा CTET गया होगा जिसमें क्वेश्चन ना पूछा होगा, वरना आज तक जब से 2011 से लेकर अभी तक आपका पेपर हुआ है, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू करना कुछ भी नहीं है इसमें आपको। जिस किसी का भी आपको प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू पूछे तो देखो इसके सिंपल से एक बात ध्यान रखना, जो हमारा जो चेहरा है, फेस रहता है, वो एक ही रहता है ना, वो चेंज तो नहीं हो जाता ना कभी। तो फेस वैल्यू किसी भी नंबर का आपको पूछे, मान लीजिए कुछ भी लिख दो पांच सात आठ तीन दो, आ, सा, कुछ भी लिख दिया, छह लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर पूछ लिया इसमें एट का फेस वैल्यू क्या है, तो एट का क्या है, जो उसका फेस है एक ही तो रहेगा ना, वो नंबर हमेशा वही देखने को मिलेगा, तो ये हो जाएगा आठ का फेस वैल्यू हो जाएगा। अब दूसरी होती है आपकी प्लेस वैल्यू। अब प्लेस यार हमेशा चेंज होता रहता है, ऐसे याद कर सकते हो आप लोग इसको। तो यहाँ पर सिंपल सा आपको बात ध्यान रखनी है, जिस किसी की भी आपको प्लेस वैल्यू पूछे उस नंबर के बाद जितने नंबर बचते हैं उनको जीरो में निपटा दो, जीरो में कन्वर्ट कर दो। आठ के बाद कितने, एक दो तीन, तो आठ के बाद तीन जीरो लगा दो, एक दो तीन, ये इसके अंदर आपकी प्लेस वैल्यू देखने को मिल जाएगी। बस इतना सिंपल सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में। छोटे बच्चों को भी आप अपने घर में बैठा लो आज, वो भी सीख जाएंगे अपनी जो सीबीएसई ने किताबें लॉन्च की हुई है, ठीक है। तो जो कोई भी आपके बच्चे हो, ठीक है, उनके साथ ही वीडियो देखो, आज आपका बड़ा ही मजा आपको आने वाला है कि बच्चे और जो उनके गार्जियन है साथ में वीडियो को देखेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखे, सामने स्क्रीन पर आ गया, ये रहा क्वेश्चन कि आपके सामने एक नंबर दे दिया, इसमें आपका पांच के स्थानीय मान पूछ लिए और फिर नंबर दे दिया, इसमें आपके तीन के अंकित मान या जिसको आप लोग फेस वैल्यू कह सकते कह सकते हो, तो ये आपका अंकित मान या जातीय मान, इसको हिंदी में दोबारा बोल देते हैं, तो ये फेस वैल्यू आपको बतानी है। बताओ भाई फेस वैल्यू प्लेस वैल्यू। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं स्थानीय मान यानी प्लेस वैल्यू की बात करता हूं पांच की। तो पांच के बाद कितने नंबर है, एक दो तीन जीरो और चार जीरो, चार नंबर है तो चार जीरो कर दो, तो पांच के बाद कितने होगी, एक दो तीन चार होगी। तो ये तो हो गया पांच की आपकी इसके अंदर प्लेस वैल्यू हो गई। उसके अलावा अगर मैं पूछूं इसके अंदर आपकी तीन की फेस वैल्यू, तो फेस क्या रहता है, फेस हमेशा एक ही रहता है, वो चेंज नहीं रहता, तो इसके अंदर आपका तीन ही आपकी फेस वैल्यू होगी। अब इसमें या तो अंतर पूछ लेगा या जोड़ पूछ लेगा या गुणनफल पूछेगा, कुछ भी एग्जामिनर पूछे, सिंपल सा वही चीज आपको कर देनी है। तो इसने अंतर पूछा है तो अंतर कर दो, घटा दो भाई, पांच हजार में से तीन गए कितने बचेंगे, चार हजार नौ सौ सत्तानवे बचेंगे। कितने, चार हजार नौ सौ सत्तानवे आपको देखने को मिलेंगे। तो आंसर इसके अंदर आपका क्या हो जाएगा, सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। एक सुपर चैट आई है, क्या आई है भाई, पैसे भेज रहे हैं भाई बच्चे, मानते नहीं सुपर चैट के, ठीक है, पैसे भेजते रहते अपना खूब अपने दबा दबा। नहीं इसमें से पांच हजार है ना, आ, एक सेकंड, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, हाँ भाई ये आपकी नौ सात गए, उसके अलावा नौ नौ एक और नौ, ये आपका सेकंड वाला आएगा, ठीक है, ये गलती से हो गया आपका, पचास हजार लिखना था वहां पर, पांच हजार लिख दिया, <laughs> ठीक है, वो पचास हजार की जगह पांच हजार हो गया। अगला देखते सामने आपकी स्क्रीन पर, मत दिया करो भाई सुपर चैट मत दिया करो, ठीक है, मैंने पिछली भी क्लास में बताया हुआ, किसी बेचारे को गरीब को जाके जाके दे दो, किसी की मदद कर दो जाकर, मुझे मत दिया करो प्लीज आप लोग ये पैसे, ठीक है। तो ये बात मैंने आपको कई बार बता चुका हूं, लेकिन अगर आपको मुझे अमीर बनाना है तो फिर बनाओ खूब दबाकर, कम से कम मुझे दो तीन करोड़ दिया करो, तब जाके मैं लगूंगा हाँ भाई मेरे स्टूडेंट वाकई में मेरे है, ठीक है। अब देखता हूँ कौन कौन बच्चा ये वाला काम करेगा, ठीक है। अब ये मत कहना सर जितनी श्रद्धा है उतनी ले लो, उतनी क्यों ले लो <laughs> चलिए अगला टॉपिक देखते हैं, सामने स्क्रीन पर आ गया फ्रैक्शन। फ्रैक्शन से एक क्वेश्चन डेफिनेटली आता है, एक से दो भी देखने को आपको मिल जाते हैं। अब देखिए वो कौन कौन से, जरा उनके ऊपर एक बार नजर डाल लेते हैं। सिंपल सा पहले तो आपको कोई फ्रैक्शन का क्वेश्चन दे देगा, या जहां पर आपको पूछ लेगा भाई इन नंबर का फ्रैक्शन आपको करना है, छोटी बड़ी या आपको नंबर पूछ लेगा, या असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको पूछ लेगा। और एक पूछता है फ्रैक्शन के जो टाइप्स आपसे पूछता है, तो जो फ्रैक्शन के टाइप है पहले उनको देख लेते हैं। पहला आपका प्रॉपर फ्रैक्शन, उचित भिन्न। उचित भिन्न यानी प्रॉपर फ्रैक्शन के अंदर क्या होता है, जो आपका अंश होता है वो हर से आपका छोटा होता है, ठीक है। यानी जैसे मैंने लिख दिया कोई भी नंबर दो बटा तीन, अच्छा नंबर यहां पर लिखा हुआ है यही लिख लेता हूं मैं, चार बटा सात लिख लेता हूं, ठीक है। तो देखो ये जो अंश है, तो ये अंश क्या है, छोटा है, और जो आपके सामने ये हर है, जो हर है आपका डिनोमिनेटर है, तो डिनोमिनेटर इससे आपका छोटा है, ठीक है। तो आ, वो डिनोमिनेटर इससे आपका बड़ा है, तो जिसमें आपका अंश छोटा हर बड़ा हो वो होता है आपका प्रॉपर फ्रैक्शन होता है। अगर बात करें इंप्रोपर फ्रैक्शन की, सेम इसका अपोजिट कर दो। अपोजिट मतलब जहां पर अंश तो अब आपका बड़ा हो जाएगा और हर आपका छोटा हो जाएगा, यह बराबर भी हो सकता है आपके, ठीक है। जैसे यहां पर लिखा हुआ है बराबर भी लिखा हुआ है, तो ये आपका इंप्रोपर फ्रैक्शन हो जाएगा। तीसरा होता है आपका मिक्स फ्रैक्शन, मिश्रित भिन्न जिसको कहा जाता है, जिसके अंदर एक आपका प्रॉपर फ्रैक्शन देखने को मिलता है, एक कोई भी आपको नेचुरल नंबर देखने को मिलता है। जैसे ये रहा आपके सामने, एक आपका कोई भी यहाँ पर प्रॉपर फ्रैक्शन आ गया, ठीक है, जिसमें अंश छोटा होता है हर बड़ा होता है, एक कोई भी आपके सामने नेचुरल नंबर है, ये आपकी मिक्स फ्रैक्शन हो गई। तो आप लोग समझ गए फ्रैक्शन के बारे में। अब देखिए इसके ऊपर कैसा क्वेश्चन आता है, जरा उसके ऊपर एक बार हम लोग नजर डाल लेते हैं। ये सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया क्वेश्चन, इसको यहां पर आप लोगों को सोल्व करना है, ठीक है। ठीक है, टी शर्ट अच्छी है आज सलमान खान, ठीक है। अरे नहीं भाई, इतने बड़े बड़े मजाक मत करा करो, क्वेश्चन देखो यहां पर, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने एक उचित भिन्न, यानी आपको दिया हुआ है आपका एक प्रॉपर फ्रैक्शन और एक आपकी विषम भिन्न और एक दिया हुआ है आपके इंप्रोपर फ्रैक्शन, तो इनका गुणनफल क्या होगा बताओ भाई, गुणनफल इसके अंदर से क्या होगा। मैं कोई भी ले लेता हूं, जैसे मैंने ले लिया कोई भी आपकी उचित भिन्न ले ली, प्रॉपर फ्रैक्शन ले लिया दो बटा तीन, ठीक है। देखो इसमें आपका अंश छोटा हर बड़ा है, और एक आपकी विषम भिन्न ले ली और इनका गुणनफल कर दिया, तो इस ये एक आपकी विषम भिन्न ले ली, मैंने ले लिया तीन बटा दो ले लिया, ठीक है। तो दो ले ली मैंने प्रॉपर और इंप्रोपर फ्रैक्शन दोनों ले ली। अब दोनों को अगर हम लोग सोल्व करेंगे तो तीन से तीन गया, दो से दो गया, तो ये हमारा निकल कर आ गया एक, यहां पर निकल कर आ गया, ठीक है। क्या निकल कर आ गया, एक यहां पर गुणनफल निकल कर आ गया, यानी कि एक आपका यहां पर प्रोडक्ट यहां पर निकल कर आ गया। अब ऑप्शन को पढ़ लेते क्या कहता है, उचित भिन्न और विषम भिन्न दोनों से बड़ा होता है, उचित भिन्न और विषम भिन्न दोनों से छोटा होता है, उचित भिन्न से बड़ा होता है तथा विषम भिन्न से छोटा होता है, उचित भिन्न से छोटा होता है तथा विषम भिन्न से बड़ा होता है, ठीक है। बताओ बड़ा छोटा क्या इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। अब देखो ये तो है आपकी प्रॉपर फ्रैक्शन, ये है आपकी क्या है, ये आपकी इंप्रोपर फ्रैक्शन। प्रॉपर फ्रैक्शन से क्या हो जाएगा, ये बड़ा है एक नंबर या छोटा है, ये जो इसका गुणनफल निकला भाई, अगर हम लोग इसको सोल्व करेंगे तो दो को काटेंगे अगर तीन से क्या हो जाएगा, पॉइंट लगा के तीन छंग अट्ठारह, तीन छंग अट्ठारह, ठीक है। तो ये जो प्रॉपर फ्रैक्शन है ये तो छोटा हो गया ना इससे, ये तो इसके गुणनफल से छोटा हो गया ना। लेकिन अगर मैं बात करूं आपके इंप्रोपर फ्रैक्शन की तीन बटा दो, इसको काट के देखो आ, दो एकम दो पॉइंट दो पंजे दस, तो ये आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका बड़ा हो गया, क्या हो गया, ये आपका बड़ा हो गया गुणनफल से। तो इंप्रोपर फ्रैक्शन गुणनफल से आपका क्या रहता है, छोटा, यानी उचित भिन्न क्या रहता है आपका, उचित भिन्न से बड़ा होता है। तो देखो उचित भिन्न से बड़ा है ना आपका, और उसके अलावा दिया हुआ है विषम भिन्न से छोटा होता है, विषम भिन्न से छोटा होता है। आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा कि जो आपका प्रॉपर फ्रैक्शन और इंप्रोपर फ्रैक्शन का आपका मल्टीपल यानी कि आपका गुणनफल होता है। ठीक है, ये बात आप समझ गए। चलिए अब देखते हैं आपके नेक्स्ट की ओर हम लोग यहां पर बढ़ जाते हैं। एक और क्वेश्चन सामने आपका फ्रैक्शन से लिया हुआ है, ये रहा कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन एक और जो आपके सामने लिया हुआ है। ठीक है, ये क्वेश्चन आ गया और ये क्या आया आपका सुपर चैट एक और आई है। आ, सर मेरा मॉक टेस्ट सबमिट नहीं हो रहे हैं, एकेडमी में भी मैसेज किया, वो बोले वीडियो बनाकर सेंड कर दो अपनी प्रॉब्लम की, वो भी की है, आ, सोल्व नहीं हुआ। और रोशनी आप आ, किसी और से एक बार करवा के देख लीजिए, क्योंकि अगर वो ये वाला मैसेज तभी भेजते हैं मेरी टीम वाले, तब मतलब बच्चा ही उससे कुछ ऑपरेट करना नहीं आ रहा होता है। ठीक है, वरना मेरी वाली एकेडमी पर जाकर आप लोग मॉक टेस्ट लगा रहे होंगे, उसमें ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, तो आप एक बार आ, किसी आपके घर में कोई ज्यादा अच्छी तरीके से ऑपरेट करता है, आप प्लीज उनको बोलिए, मतलब आपका सोल्व हो जाएगा, क्योंकि आपको जरूर मैसेज मिला होगा टीम की तरफ से, बार बार मतलब सोल्व करने के लिए बैठे रहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, सात बटा दस, चार बटा नौ, दो बटा पंद्रह, तीन बटा पांच और दो बटा तीन में सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न सब आपको फ्रैक्शन आपको बतानी है। चलो भाई बताते हैं कौन सी बड़ी कौन सी आपकी छोटी फ्रैक्शन है। चलो भाई करते हैं इसको सोल्व, मेरे साथ ही सोल्व कर दो। दस को हम लोग यहां पर निकालेंगे, कितना बचेगा, बचेगा जीरो पॉइंट सेवन यहां पर बचेगा। चार को डिवाइड देंगे नौ से, कितना बचेगा यहां पर आपका, ये मैंने पॉइंट लगा दिया पहले ही, चालीस हो गया, नौ चौक छत्तीस, चार आपका बच गया, आगे जो भी होता जाए। उसके अलावा दो को भाग दो पंद्रह से, कितना बचेगा, पॉइंट लगा दो, उसके बाद ये हो जाएगा बीस, तो पंद्रह कम पंद्रह, और फिर उसके बाद डैश डैश जो भी आपके सामने हो। उसके अलावा आपके मैंने लिख दिया तीन बटे पांच ले लिया, पॉइंट लगा दिया हो जाएगा तीस, पॉइंट ये हो जाएगा पॉइंट छह हो जाएगा। ठीक है, उसके अलावा दो बटा तीन, दो बटा तीन क्या हो जाएगा इसको भागने में जीरो पॉइंट तीन छह अट्ठारह। अब देखो आपको इसमें बताना है कि इसके अंदर सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न पूछी है। ठीक है, स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन और आपका लॉन्गेस्ट फ्रैक्शन इसके अंदर, लार्जेस्ट फ्रैक्शन इसके अंदर आपका पूछा है। तो देखो अगर मैं इसमें चेक करूं तो 0.1 मेरा आ रहा है, क्या आ रहा है मेरा, मेरा यहां पर आपके सामने दिख रहा है 0.1 यहां पर आपको देखने को मिला है। 0.1 किसका था, दो बटे पांच का था, किसका था, दो बटे पंद्रह का था। और सबसे बड़ा इसके अंदर पूछा कौन सा है, सबसे बड़ा इसके अंदर कौन सा है, ये है सबसे बड़ा 0.7 यानी कि सात बटे दस वाला इसके अंदर है। ठीक है, तो आप लोगों का क्या इसके अंदर आया भाई, जल्दी से मुझे आप लोग बताइए। ठीक है, आपका फर्स्ट आया, फर्स्ट कौन सा है, सात बटा दस, तो सात बटा दस सबसे बड़ी है, ये सात बटा दस सबसे बड़ी है, ये रही सात बटा दस, और दो प, दो बटे पंद्रह, ये रही दो बटा पंद्रह, ये सबसे छोटी है। तो यही हमारा आंसर आया, आप लोगों ने बिल्कुल आंसर यहां पर ठीक दिया है। ठीक है।
ठीक है, बिल्कुल ठीक चल रहे हो भाई आप लोग। चलिए बढ़ते हैं अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक और क्वेश्चन देखो यार, ये ऐसा क्वेश्चन है जो आपको हर एग्जाम में दे, ओ, हर पेपर के अंदर लगभग देखने को मिलता है। और पता है एग्जामिनर इसको चेंज कैसे कर देगा? कभी तो आपको यहाँ पर पूछ लेगा कि किसी को टॉफी दे दी, कभी पूछ लेगा किसी को कुछ सामान दे दिया, कभी बच्चों को ग्रुप में अपना बांट देगा। इस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूशन का टाइप आप, आपके देखने को मिल जाता है, ठीक है। बस यहाँ पर एग्जामिनर लैंग्वेज घुमाता है या नंबर चेंज कर देगा, बाकी आपके एग्जाम में देखने को जरूर मिलता है। अब देखो इसको मेरे साथ यहाँ पर सोल्व करते हैं इस क्वेश्चन को, बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ पर क्वेश्चन है कि एक स्कूल में 1260 बच्चे हैं, कितने बच्चे हैं यहाँ पर टोटल? अगर मैं टोटल बच्चों की बात करूं तो टोटल बच्चे 1260 यहाँ पर टोटल बच्चे हैं, जिनमें से दो तिहाई यहाँ पर टू थर्ड क्या है, लड़के हैं। तो 1260 में से 1260 में से दो तिहाई कौन है, लड़के हैं। तो इसको सोल्व करो, तीन चौक बारह, तीन दूनी छह, जीरो, और इसके बाद ये हो जाएगा इसकी मल्टीप्लाई करने पर 840। तो 840 क्या हुए, 840 आपके लड़के, ठीक है, 840 क्या है, लड़के। अच्छा लड़कियां कितनी बचेगी, 1260 में से जब 840 लड़के तो लड़कियां कितनी बचेगी, ऊपर से में से इसको घटा दो तो लड़कियों की निकल कर आ जाएगी। तो इसको घटा दो, जीरो में से गया जीरो, छह में से चार गया दो, और ये बारह, बारह में से आठ गया चार सौ बीस। तो, तो यहां पर लड़कियां आपकी 420 है यहाँ पर लड़कियां, ठीक है। तो लड़कियों का निकल कर आ गया 420, ठीक है। तो <laughs> अभी देखते हैं इसका आगे, ठीक है। <laughs> अब इसने पूछा आगे क्वेश्चन कि लड़कों की संख्या के तीन चौथाई खिलाड़ी है, किसके, लड़कों की संख्या के तीन चौथाई यहां पर खिलाड़ी है, ठीक है। देख लेते हैं भाई इसको, एक दो सेकंड आपके ऑप्शन देख लो, ठीक है। हाँ, हंसी मजाक वाले कमेंट मत करो आप लोग, ठीक है। ये सिर्फ नंबर आपको देखने को मिला है। तो लड़कों की संख्या के तीन चौथाई है, लड़के कितने, 840। तो 840 के कितना दिया हुआ है उसने, तीन चौथाई खिलाड़ी है, कितने, तीन चौथाई यहां पर खिलाड़ी है। तो आपके सामने खिलाड़ी निकल कर आ जाएंगे, ठीक है। अब इसको काट दो, आ, चार दूनी आठ, चार एकम चार, जीरो, और ये कितना हो जाएगा, जीरो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह हो जाएगा। तो 630 तो आ गए आपके लड़के, जो आपके क्या है, ये है आपके खिलाड़ी। ये लड़के हैं क्या, ये लड़के यहां पर आपके खिलाड़ी लड़के देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अब इसने पूछा है और लड़कियों की संख्या के आधे भी खिलाड़ी है। अब लड़कियां क्या थी इसमें, मतलब उनकी संख्या 420 थी, नहीं लड़कियों की जो संख्या थी इसके अंदर, ठीक है। तो लड़कियों की इसके अंदर जो आपकी संख्या है 420, इसके आधे खिलाड़ी है, तो इसके यानी 210 आपके खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। कितने, 210 आपकी लड़कियां खिलाड़ी है। अब आपको पूछा है इसके अंदर कि विद्यालय में विद्यार्थियों की जो संख्या है, जो खिलाड़ी नहीं है, ठीक है, उनकी संख्या आपको बतानी है जो खिलाड़ी नहीं है।
अब देखो यार खिलाड़ी तो लड़के 630, कितने खिलाड़ी 630 है, और लड़कियां कितनी, कितनी खिलाड़ी है, लड़कियां है खिलाड़ी 210 है, ठीक है। लड़कियां खिलाड़ी कितनी है, 210 है लड़कियां जो है, 0 3 और 1 4 6 2 8। तो ये लड़के और लड़कियां जो दोनों जो है 840 जो है, ये दोनों खिलाड़ी है, लड़के भी और लड़कियां भी, ठीक है। अब इसने पूछा कौन खिलाड़ी नहीं है। अब देखो टोटल संख्या कितनी थी, तो टोटल संख्या इसके अंदर देख लो आप लोग कितनी है, 1260 है। कितनी है, 1260 है। तो 1260 में से अगर मैं 840 को घटा दूं, 840 को घटा दूं तो वो बच्चे आ जाएंगे जो यहाँ पर खिलाड़ी नहीं है, ठीक है। हाँ कैसा आज कमेंट कर रहे हो हंसी मजाक वाले, बहुत हंसी छूट रही है आज मेरी भी, ठीक है। चलो इसके ऊपर देखते हैं क्या है ये आपका, आ, कितनी निकल कर आ जाएगी, 0 6 में से 4 है 2, बारह में से 8 40, 820। तो क्या निकल कर आ गई, क्या निकलवाया मैंने भैया आपका सारा का सारा यार क्वेश्चन ही पता नहीं कहाँ घुमा दिया, पूरा का क्वेश्चन उल्टे सीधे मैसेज कर करके कहाँ निकलवा दिया। खिलाड़ी इसके अंदर आपके कितने निकले थे, 840 निकले, कितने खिलाड़ी इसके अंदर आपके निकले। इस क्वेश्चन को आप कर लो अच्छे तरीके से, क्योंकि मैंने समझा दिया, इसके अंदर आपका बस घटाने का और लिखने का काम बचा आपका, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, देख लो इसका आंसर निकाल के, ये आपका आंसर निकल जाएगा, जो भी आपका आंसर निकलेगा। दोबारा से इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, बेकार सा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन को नहीं लेंगे हम लोग दोबारा से। इसके अंदर बस इतना ही करना होता है डिस्ट्रीब्यूट करने का। मैं आपको दूसरा टाइप बताता हूं, देखो दूसरे टाइप के ऊपर नजर डालो। अब यहां पर एग्जामिनर क्या दे देगा कि मान लीजिए आपकी क्लास में 50 बच्चे हैं, टोटल, टोटल 50 बच्चे हैं, ठीक है। टाइप्स को समझना मेरी बात को, क्वेश्चन का तो करवा दिया ना पूरा का पूरा, ठीक है, पता नहीं क्या से क्या निकलवा के आया। अब यहां पर 50 बच्चे हैं, तो मान लीजिए 50 बच्चे में से कह देगा कि कोई राधा नाम की लड़की है, तो राधा नाम की लड़की ने 1/3 जो भाग है कोई चॉकलेट दे देगा, उस चॉकलेट का 1/3 भाग या 50 चॉकलेट में से 1/3 भाग रामू को दिया, 2/3 भाग सामू को दिया, 9/3 भाग किसी और को दिया। तो इस प्रकार से पूछ लेगा टोटल चॉकलेट यहां पर कितनी है। एक ये वाली टाइप आपके एग्जाम में देखने को मिलती है, ठीक है। तो बड़ी आसान टाइप है, बस इसके अंदर कुछ नहीं होता, जैसा जैसा एग्जामिनर कहता जाए वैसे वैसे इसके अंदर आपको करते हुए जाना है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जल्दी से। ये आ गया आपके सामने अगला क्वेश्चन, इसको देखो भाई, इसके ऊपर यहां पर नजर डालते हैं, ठीक है। सर प्लीज रिप्लाई मी, ठीक है, रिप्लाई अब एक दो तीन क्वेश्चन के बाद दूंगा, अभी रिप्लाई मत लो, ठीक है। पता नहीं क्या क्वेश्चन आया भाई आपका। <laughs> नौ बटे चार में कितने तीन बटे आठ है। देखो एक तो आप टाइप आपको पूछ लेगा नौ बटे चार में कितने तीन बटे आठ है, या फिर इसको पूछ लेगा आपका मिश्रित भिन्न करके पूछ लेगा कि अब बताओ इसमें कितने तीन बटे आठ है। यह बहुत आसान क्वेश्चन है और कई बार पता नहीं सीबीएसई वालों ने इसको पूछा हुआ है, ठीक है। अब इसके बारे में नजर डालिए, देखिए नौ बटे चार में, नौ बटे चार में कितने तीन बटे आठ है, ठीक है, कितने तीन बटे आठ है, तो इसको सोल्व कर दो, नौ बटे चार गुना करेंगे तो उल्टा हो जाएगा आठ बटे तीन, चार दूनी आठ, तीन दूनी छह और दो दूनी चार, नहीं क्या कह रहा हूं मैं अभी, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ और तीन दूनी छह, छह आंसर आपका आ जाएगा। देखो मेरा भी तीन दूनी चार बनाया आपका, ठीक है। <laughs> तो आंसर आपका क्या आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, सेकंड के साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक और क्वेश्चन आ गया। अब देखो ये क्वेश्चन बड़े बड़े क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, इसको जरा नजर डालो, जो आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन दिखा है, ठीक है। और ये जो ये वाला क्वेश्चन है ना, आ, इसको भाई घर से कर लेना, क्योंकि पूरा मैंने आपको समझा दिया है, इसको एक बार घर से कर लेना, ठीक है, क्योंकि मैंने सारा समझा दिया है, मुझसे सोल्व नहीं हो रहा है ये वाला क्वेश्चन, इसको आप लोग ही सोल्व करेंगे, क्योंकि इसको बड़े बड़े धुरंधर लोग आप लोग आराम से घर में बैठ के कर लोगे, ठीक है। अब देखिए इसके ऊपर नजर डालिए। अब ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन देता है आपके एग्जामिनर, यहाँ पर कुछ भी सब्जी वब्जी दे देगा, उसके रेट दे देगा, कभी कोई कैंटीन दे देगा, उसके अंदर आपके सामान दे देगा, कभी पूछ लेगा उसने कितनी चीज ली, कितने रुपए में ली, ठीक है। कभी रुपये का क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, रुपयों से संबंधित, एनसीईआरटी की किताब में भी आपका गिवन है रुपयों का, ठीक है। या फिर पूछ लेगा इसमें कि कौन सी चीज है उसके कंपैरिजन में ज्यादा है, कौन सी चीज कंपैरिजन में कम है। ऐसा क्वेश्चन मतलब एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या है, इसमें कुछ नहीं करना, बस हम अपनी तर्क शक्ति का यूज करना है और हमारे आंसर निकल जाएगा। देखो क्वेश्चन दिया है यहां पर आपके सामने स्क्रीन पर, मसालों की मूल्य सूची नीचे दी गई है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। अब यहां पर मसालों की सूची दे दी और सामने उनके रेट दे दिए। अब एक एक करके ध्यान से पढ़ते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पर दिया है कि कौन सी सही नहीं है, यानी हमें गलत ढूंढनी है जो आपकी गलत है। प्रति किलोग्राम जो इलायची का जो मूल्य है वो जीरा के मूल्य का पांच गुना है। तो देखो भाई ये रही आपकी इलायची, ये रहा आपका जीरा। तो आपका दिया इलायची का मूल्य जीरा के मूल्य का पांच गुना है, तो जीरे का 190 है तो इसका पांच गुना कितना हो जाएगा, उन्नीस पंजे कितना होता है, उन्नीस पंजे पिचानवे। तो यहां पर पहला तो ऑप्शन इसने बिल्कुल यहां पर ठीक दे दिया, ठीक है। अगला देखते हैं यहां पर प्रति किलोग्राम जो आपका धनिया है, धनिया का मूल्य लौंग के मूल्य का लगभग आधा है। तो धनिया और लौंग ढूंढो, ये रहे आपकी धनिया और ये रही आपकी लौंग, ठीक है। तो इसने दिया है कि धनिया का जो मूल्य है, तो धनिया का मूल्य कितना है, 270 है, और लौंग के मूल्य का लगभग आधा है, तो लौंग का मूल्य 550 है, तो 270 का डबल कितना हो जाता है, 540 हो जाता है। तो 540 जो है 550 के लगभग है ना, तो इसका लगभग आधा हुआ ना, अगर यहां पर लगभग नहीं आता ना तो आपका गलत हो जाता है, ठीक है। तो कौन सा है, लौंग और धनिया भी आपके हो गए। अगला देखते हैं, प्रति किलोग्राम लौंग का मूल्य जीरा के जो आपका मूल्य है उसका पूरा तीन गुना है। तो लौंग और जीरा, ठीक है, कहा लौंग जीरा इलायची कहा गई, लौंग और जीरा ये रहे। तो यहां पर दिया है कि लौंग का मूल्य जीरा के मूल्य का पूरा तीन गुना है, तो उन पूरा तीन गुना इसके अंदर करेंगे लौंग और जीरा का, तो उन्नीस तिया उन्नीस उन्नीस तीस सत्तावन, भैया तीन गुना नहीं बैठ रहा आपका, ठीक है, ये नहीं बैठा आपका तीन गुना इसके अंदर लौंग और आपका जीरा का। अगला दिया है कि लौंग काली मिर्च से केवल सत्तर रुपए महँगा है, तो लौंग का है, लौंग ये रह गई और काली मिर्च हो गई। लौंग काली मिर्च से कितना है, सत्तर रुपए ज्यादा है। चार सौ अस्सी में अगर हम सत्तर जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, पांच सौ पचास हो जाएगा। ये भी आपका ठीक है, तो गलत आपका ये है, तो थर्ड आंसर इसके अंदर आपका ठीक हो जाएगा। ठीक है, आपका कि-, कितना है, थर्ड, बिल्कुल आप लोग यहां पर सही बता रहे हो, सही आंसर आपका। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं। ये रहा आपके सामने अगला टॉपिक आ गया। अब इस अगले टॉपिक के ऊपर हम लोग यहाँ पर एक एक करके नजर डाल लेते हैं। ठीक है, देखो आ, आप लोग देख रहे हो मतलब कितने आसान क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहे हैं, मतलब ऐसे ही आते हैं आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, ठीक है भाई, इसके ऊपर नजर डालिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टॉपिक आपके सामने दिया हुआ है एंगल, यानी कि कोण से पूछा जाता है। तो कोण से आपके देखे पहले कौन कौन से कोण होते हैं, एंगल होते हैं, इनके बारे में एक बार नजर डाल लो तो आपको सारी चीज क्लियर हो जाएगी। पहले अगर मैं बात करूं एक्यूट एंगल की बात करूं, एक्यूट एंगल वो एंगल होता है जो आपका जीरो से लेकर 90 डिग्री के बीच के जो भी आपके एंगल होते हैं वो आपके एक्यूट एंगल के अंदर देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, कोई भी आप लोग ले लो, चालीस ले लो, सत्तर ले लो, बयासी ले लो, एक्स वाई जेड कुछ भी ले लो, ये सभी आपके एक्यूट एंगल के अंदर पूछे जाते हैं। देखो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया था CTET के एग्जाम में, जो अभी आपका ऑनलाइन पेपर हुआ है उसमें आपको एक क्वेश्चन देखने को मिला था। क्वेश्चन उन्होंने एग्जामिनर ने पूछा कि जो अमन वर्ड है, जो ये अमन नाम है, ए एम ए एन, ये जो अमन वर्ड है इसके अंदर आपको बताना है कितने एक्यूट एंगल है। जरा बताना भाई इसके अंदर काउंट करके कि ये जो अमन है इसके अंदर आपके कितने एक्यूट एंगल है। ठीक है, कितने आपके एक्यूट एंगल है वो जरा आप लोग मुझे बताइए कि कितने आप लोगों के इसके अंदर एक्यूट एंगल हो जाएंगे। ठीक है, लड़की वाला समझ नहीं आया सर, उसको मैं दोबारा मैंने कहा उसके अंदर आपका कुछ भी नहीं है करने के लिए, उसके अंदर सिर्फ जो भी आपके लड़के थे, लड़कों में से दो तिहाई उसका कर लिया। दो तिहाई करने के बाद आपको ये पता चलेगा कि लड़के कितने हैं, और लड़के पता होने के बाद फिर आपको ये पता चल जाएगा कि बाकी की बच्ची कितनी है, वो लड़कियां है। अब जितने लड़के और लड़कियां हैं उसमें से वो पूछ ले कि उसमें से लड़के इतने खिलाड़ी है और लड़की इतनी खिलाड़ी है, तो आपके जो लड़के खिलाड़ी और लड़कियां जो खिलाड़ी दोनों पता चल गई। दोनों पता चलने के बाद जो टोटल आपके बचे वो कितने बचे, वो बाकी के नॉन आपके जो प्लेयर बचे, जो खिलाड़ी नहीं है वो बचे आपके। सिर्फ इतना उस क्वेश्चन के अंदर था और कुछ नहीं था। मेरा दिमाग आप लोगों ने उल्टे सीधे कमेंट करके इधर उधर करवा दिया, वरना मैं उसको एक्सप्लेन कर देता। ठीक है, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, जो मैंने अभी आपको ओरली समझा बस उसी वही इसका मतलब है। एक्यूट एंगल के अंदर देखते हैं कितने हैं, एक दो तीन, उसके अलावा आपका चार पांच छह, उसके अलावा आपका सात आठ नौ, उसके अलावा आपका दस और ग्यारह। कितने एक्यूट एंगल आ गए, तो इसके अंदर आपको देखने को मिले ग्यारह एक्यूट एंगल आ गए। आप लोगों के कितने आ रहे हैं, ग्यारह आप लोगों के एक्यूट एंगल आ रहे हैं। ठीक है, आ, मेरे प्रिय गुरुजी सादर प्रणाम प्रणाम भाई तारिक। वहां से निवेदन है कि पेपर टू साइंस का मैराथन करवा दीजिए ताकि हम सब आपका आ, सदा आभारी रहूंगा। बिहार मधुबनी। तारिक देखिए एक मैराथन क्लास में साइंस का नहीं हो पाएगा कंप्लीट, कम से कम उसमें या तो कई घंटे के लगे, ठीक है, तो तब जाके बात बनेगी। तो आप उसका सबसे बढ़िया मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लीजिए बस, और उसके अलावा आप एनसीईआरटी देख लीजिए। दो चीज के अलावा उसके अंदर कुछ नहीं करनी पड़ती, उससे बाहर आपका पेपर बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है। मैं करा दूंगा, लेकिन मैं जो मैराथन क्लास कराता हूं उस मैराथन क्लास के बाद कुछ ही क्वेश्चन होते हैं जो बाहर देखने को मिलते हैं, वरना ज्यादातर वहीं से फंस जाते हैं मैराथन क्लास से। बट मैं साइंस में और सोशल साइंस का कंटेंट में आपको प्रॉमिस नहीं कर सकता, वरना समझिए मैं आपके साथ एक प्रकार से झूठ बोल रहा हूँ, ठीक है। तो आप बस एनसीईआरटी और पीवाईक्यू कर लीजिए, ठीक है, जो तारिक ने पूछा या जो भी और बच्चे हैं साइंस वाले। अब देखिए अगला देखिए ऑब्ट्यूज एंगल। अब यहां पर पूछ लिया ऑब्ट्यूज एंगल, जो आपका 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच का जो आपके एंगल रहते हैं वो आपके ऑब्ट्यूज के अंदर चले जाएंगे। राइट एंगल सभी को पता है, जो आपका समकोण है 90 डिग्री है, इसमें कुछ बताने की जरूरत नहीं है। एग्जाम में बहुत आता है आपका समकोण से संबंधित क्वेश्चन, मैंने लिया हुआ है, अभी आपको बताऊंगा। दो एंगल आपके सामने ये आ गए, आपके कॉम्प्लीमेंट्री एंगल और आपके सप्लीमेंट्री एंगल, दो एंगल आपको ये आ गए। अगर मैं बात करूं आपके सप्लीमेंट्री एंगल की, तो ये सप्लीमेंट्री एंगल वो एंगल रहते हैं जिन दो कोणों का, दो एंगल का जो आपका जोड़ रहता है वो रहता है आपका 180 डिग्री रहता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहां पर अगर मैंने एक एंगल ले दिया 150 ले दिया, दूसरा क्या हो जाएगा 30 डिग्री हो जाएगा, तो दो एंगल का योग आपका 180 डिग्री हो जाएगा। अगर मैं बात करूं आपके कॉम्प्लीमेंट्री एंगल की बात करूं, तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल वो एंगल रहते हैं जिनके एंगल का योग आपका जोड़ रहेगा आपका 90 डिग्री रहता है। क्या रहता है एंगल आपका 90 डिग्री आपको देखने को मिल जाता है। तो ये हो गए आपके कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री एंगल देखने को मिल गए। अब देखिए जरा क्वेश्चन नजर डाल लेते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन आ गया, इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डाल लेते हैं क्या क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, ठीक है ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। विवेक गुप्ता ने एक दिन पता नहीं क्या कमेंट करा होगा, साथ में अपना नाम लिखा होगा, तो मैंने कमेंट पढ़ दिया। विवेक गुप्ता सोचते रोज मैं इनका नाम लिया करूंगा, ठीक है। हालांकि अभी दोबारा नाम ले लिया विवेक गुप्ता का, लेकिन ये ट्रिक आप लोग इतनी चला, तुम्हें पता है एक बात, एक तो तुम्हारे पेरेंट्स और एक तुम्हारा टीचर, इनको तुम बेवकूफ नहीं बना सकते, ठीक है। जितना भी ओवर स्मार्ट बन लो, होशियार बन लो, कुछ भी बन लो आप लोग, ठीक है। हालांकि ये हो सकता है आपकी स्मार्टनेस को ये देखा जाएगा कि भाई हाँ हाँ हमें कुछ नहीं पता, हमें समझ नहीं आ रहा, आपको लगेगा हाँ भाई हमने तो अपने घर वालों का या अपने टीचर का बेवकूफ बना दिया, वो आप जानकर बेवकूफ दिखाने का नाटक करते हैं, बनती नहीं है कोई भी, ठीक है। चलो भाई नजर डालते हैं। एक बच्चा कई दिन से रोज कमेंट करता है, फिर नाम लिखता ताकि मेरा नाम दोबारा ली जाए। अरे मैंने दोबारा ले दिया भाई विवेक गुप्ता। <laughs> ये देखो, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, इसके ऊपर नजर डालो, बताओ कौन सा कथन सही नहीं है। एक न्यून कोण और एक समकोण का योग सदैव एक अधिक कोण होता है। दो न्यून कोणों का योग सदैव एक समकोण से कम होता है। दो समकोण का योग एक ऋजु कोण यानी जो स्ट्रेट एंगल होता है आपका उसके बराबर होता है, या दो अधिक कोणों का योग आपका सदैव एक प्रतिवर्ती कोण होता है। बताओ इसके अंदर आप लोगों का सही आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से आप लोग यहां पर नजर डालिए, ठीक है। किसके साथ आप यहां पर जा रहे हो, ठीक। बी थर्ड, बी और थर्ड के साथ दोनों के साथ जा रहे हो। दूसरा कौन सा है? दो न्यून कोण, यानी जो दो आपके एक्यूट एंगल है, तो दो एक्यूट एंगल का योग सदैव एक समकोण से कम होता है। बिल्कुल ठीक बात है यार, सिंपल सी बात है, राइट एंगल तो आपका 90 डिग्री है और 0 से 90 डिग्री के बीच में जितने आपके एंगल आते हैं वो आपके कौन से होते हैं? एक्यूट एंगल होते हैं। अभी मैंने आपको ऊपर बताया, तो दो आंसर आपका सही हो जाएगा, तीन वाले आपका नंबर गया, ठीक है। देखो ये आपका पूछा जाता है, देखो कितना छोटा सा क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछा गया, बस एग्जामिनर इतना पूछता है कि दो से एक बटा दो जो आपका समकोण है, राइट एंगल है, निम्नलिखित में से किसके बराबर है। देखो कितना पूछ लिया आसान, इसको जरा खोलो, दो दूनी चार और एक पांच, पांच बटा दो, और आपको पता है कि जो आपका समकोण है, राइट एंगल है, कितने डिग्री का होता है? 90 डिग्री का होता है। इसको काट दो, ये हो जाएगा आपका 45 हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर दो, पांच पंजे पच्चीस का पांच हासिल दो, पांच चौक बीस और दो बाईस, दो सौ पचास डिग्री का आपका हो जाएगा आंसर, आपका थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहाँ पर? आप लोग पीछे वालों के पूछिए, ठीक है। चलो भैया अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर एक और क्वेश्चन आ गया, जरा इसका आंसर अब आप लोग यहां पर बताइए। यहां पर क्वेश्चन दिया हुआ है, 540 व्यक्तियों से शीत, ग्रीष्म और वर्षा ऋतुओं में से उनकी पसंद की ऋतु पूछी गई। प्राप्त आंकड़ों को पाई चार्ट, देखो पाई चार्ट के क्वेश्चन आपके CTET के एग्जाम में बहुत आते हैं। पिछली बार ऑनलाइन जो आपका एग्जाम हुआ उसमें तो काफी देखने को मिले पाई चार्ट से संबंधित क्वेश्चन, ठीक है। तो पाई चार्ट पर दर्शा दिया कि जिसको जो जो पसंद है वो यहां पर दर्शा दिया। अब यहां पर दिया यदि शीत ऋतु का केंद्रीय कोण, यहां पर पूछ लिया सेंट्रल एंगल, क्या पूछ लिया यहां पर पूछ लिया आपसे सेंट्रल एंगल आपको दे दिया, ठीक है। सेंट्रल एंगल यहां पर आपको दे दिया, सेंट्रल एंगल कितना दिया 150 डिग्री, ये दिया है central angle 150 degree. Central angle 150 degree आया तो कितने व्यक्तियों ने शीत ऋतु को पसंद किया। आगे दिया है कि कल्पना कीजिए कि प्रत्येक व्यक्ति ने केवल एक ऋतु को ही पसंद किया। अब देखिए जो आपका पाई चार्ट है, पाई चार्ट के अंदर अगर आपका जो कंप्लीट एंगल बनेगा, पूरा का पूरा कंप्लीट एंगल बनेगा, वो कितने का बनेगा 360 डिग्री का बनेगा, ठीक है। तो अगर आपका जो सेंट्रल एंगल आया 150 का, इसको मैं जो आपका कंप्लीट एंगल आया 360 डिग्री आया, तो 360 डिग्री से आपके जो 540 के जो व्यक्ति है इससे आपको डिवाइड दे दूं तो ये आपका आंसर आ जाएगा। जरा इसको काट के देखो, या आप लोग खुद भी काट सकते हो, देखो काट दो इसको, जीरो से जीरो, नौ चौक छत्तीस, नौ चीका चौवन, दो दूनी चार, दो तिया छह, ठीक है। अब दो से इसको काट दो, दो सत्ते चौदह, दो पंजे दस, तो पिछहत्तर की और तीन की मल्टीप्लाई करो, पांच तिया पंद्रह का पांच का हासिल एक, सात तो इक्कीस और एक बाईस, दो सौ पच्चीस थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहां पर? आप लोग जा रहे हो थर्ड के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक है, थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। अगले टॉपिक की ओर हम लोग आगे, यार ये टॉपिक ऐसा टॉपिक है जो सबसे ज्यादा आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। इस टॉपिक के ऊपर यहां पर हम लोग यहां पर नजर डालते हैं, ठीक है। देखो यार जो मैराथन क्लास चलती है सत्तर हजार, साठ हजार ऐसे ऐसे लाइव मतलब उसके अंदर बच्चे आते हैं।
पता नहीं न्यूमेरिकल वाले को देखकर क्यों भाग जाते हैं। इतना आसान आसान न्यूमेरिकल, इतनी बढ़िया से पीपीटी में बनवा के आप लोगों के लिए आज लाया यार इनको बहुत बढ़िया पीपीटी दी जाए ताकि इनको अट्रैक्टिव लगे, दिखने में अच्छी लगे। और समझाने का तरीका तो आपको पता ही है मैं कैसे समझाता हूँ। फिर भी यार पता नहीं मैथमेटिक्स से क्यों इतना लोग यहाँ पर डरते हैं, ठीक है। मैथमेटिक्स तो बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, अगर इसके अंदर कोई अच्छे तरीके से कमांड कर ले पूरे नंबर इसके अंदर आते हैं, इसके अंदर तो नंबर भी नहीं कटता कहीं पर, ठीक है। पर चलो अपनी अपनी सोच है। आप देखिए नंबर्स के बारे में पढ़ते हैं, संख्याओं के बारे में पढ़ते हैं। सबसे ज्यादा जो आपका टॉपिक जिससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं आपके नंबर से, संख्याओं से संबंधित सबसे ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, नजर डालते हैं। आज नेचुरल नंबर आप सभी को पता है, नेचुरल नंबर एक दो तीन चार पांच छह जो भी नेचुरल नंबर है। उसके अलावा अगला दिया आपके सामने होल नंबर, तो होल नंबर आपके जीरो से लेकर आपके इन्फिनिटी तक जो आपके होल नंबर है, ठीक है, जीरो वन टू थ्री अनंत तक आपके होल नंबर है। उसके अलावा इवन नंबर सभी को पता है, जो दो से आपके डिवाइड हो जाए वो आपके इवन नंबर है, दो चार छह आठ दस बारह चौदह सोलह जो भी आपके हो। ओड नंबर विषम संख्या आप सभी को पता है, जो आपके दो से डिवाइड ना हो वो आपकी ओड नंबर है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे आपके सामने दिया हुआ है प्राइम नंबर, ठीक है। एग्जाम में ज्यादातर आता है प्राइम नंबर, तो प्राइम नंबर वो नंबर जो है तो एक से कटेगा खुद से कटेगा, वो आपका होता है प्राइम नंबर, ठीक है। कभी कभी एग्जाम में आ जाता है कि सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा है, ठीक है, सबसे छोटा आपको प्राइम नंबर कौन सा है। तो प्राइम नंबर बेसिकली आपके शुरू होते हैं दो से, सबसे छोटा प्राइम नंबर दो तीन पांच सात, उसके अलावा ग्यारह तेरह, ये आपके सभी क्या मतलब ऐसे बढ़ते हुए जाते हैं, ये सभी आपके प्राइम नंबर देखने को मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके दिया हुआ है सक्सेसर, आपके नंबर दिया हुआ है वे आपके नेचुरल नंबर जिसमें अगर आपको एक जोड़ दे तो आपका क्या मिल जाएगा, उत्तरवर्ती आपका सक्सेसर नंबर देखने को मिल जाएगा। कोई भी आप लोग नेचुरल नंबर, कोई भी नंबर ले लो, मतलब आप जैसे मैंने ले दिया आठ सौ, क्या ले दिया चार सौ पिछहत्तर ले दिया, उसमें एक जोड़ दो तो आपका सक्सेसर नंबर क्या आ जाएगा, चार सौ छिहत्तर आ जाएगा। अगर मैं मान लीजिए एक घटा देता हूं, एक घटा देता हूं तो ये आपका आ जाएगा पूर्ववर्ती संख्या आ जाएगी, यानी पहले की संख्या। यानी अगर चार सौ पिछहत्तर में से चार सौ पिछहत्तर में से अगर मैं एक घटा दूं तो क्या आ जाएगा, चार सौ चौहत्तर आ जाएगा, ये आपकी पूर्ववर्ती संख्या आ जाएगी, ठीक है। ये कुछ नंबर्स के टाइप्स थे जो मैंने आपको बताए। अब नंबर से रिलेटेड कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं वो जरा हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है, ठीक है। आ, सर जी मेरे को भी भारी लगता है बट मैं भी क्लास ले रही हूँ। बहुत बढ़िया, आप मतलब इतना आप कर रहे हो। देखो भारी कुछ नहीं है, ये तो बहुत आसान है आपके एग्जाम में जो आपका मैथमेटिक्स आता है यार। इसके बाद भी आप लोग दूसरे एग्जाम में जाओगे, जैसे अभी आपका बीपीएससी चल रहा है या केवीएस का जैसे एग्जाम हुआ, डी ट्रिपल एस बी का एग्जाम आता है, या आप लोग किसी और एग्जाम के लिए जाते हो तो यार मैथमेटिक्स तो वहां पर जरूर आएगा। तो पता नहीं मतलब बच्चे क्यों इतना भागते हैं, मैं खूब कह कह के थक गया लेकिन नहीं मानते न्यूमेरिकल से, ठीक है। या तो वो पढ़ना नहीं चाहते या उनको पढ़ाया नहीं जाता सही से, या एक नेचुरल डर है बच्चों के अंदर, तो उसका तो रीजन पता ही नहीं है, ठीक है। देखते हैं अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर है कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या तथा चार अंकों की सबसे छोटी संख्या के अंतर को जब पंद्रह से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्या होगा, रिमाइंडर क्या होगा। निकालो जल्दी से रिमाइंडर निकालो।
चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी? ये रही आपके सामने चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या। और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या हो जाएगी? ये रही आपके सामने चार अंकों की सबसे छोटी संख्या। इनके अंतर इनके अंतर, ये अंतर देखते क्या निकल, निकलता है? नौ नौ नौ, आठ। इसके अंतर को जब पंद्रह से भाग दिया जाए तो पंद्रह से इसको भाग दे दो। क्या काम कर दो? पंद्रह से भाग दे दो। क्या आएगा? पंद्रह चिका नब्बे नहीं, पंद्रह पांच पिछहत्तर। क्या आएगा? पंद्रह पांच पिछहत्तर आएगा। नौ में से पांच गए चार, आठ में से सात गया एक, अगला नौ ले लिया। तो अगेन आपका पंद्रह पंद्रह निमा एक सौ पैंतीस आ जाएगा। क्या आ जाएगा? पंद्रह निमा एक सौ पैंतीस। तो क्या बचेगा? नौ में से पांच गए चार, चार में से तीन गया एक, दोबारा नौ आ जाएगा तो पंद्रह निमा आपका हो जाएगा एक सौ पैंतीस दोबारा हो जाएगा। और अगेन क्या निकलेगा? नौ में से पांच गया चार, चार में से तीन गया एक, तो जो एक निकला है ये आपका क्या हो गया? शेषफल यानी कि रिमाइंडर ये आपका हो गया, ठीक है। तो क्या हो गया? चौदह आंसर यहां पर आपका सही हो गया। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहां पर? आप लोग जा रहे हो फोर, आप लोग किसी के साथ नहीं जा रहे, ये बार बार कमेंट करने पड़ते हैं मुझे यार इसके अंदर। फोर्थ के साथ जा रहे हो, ठीक है, ठीक है। चलिए अगले इसके ऊपर देखते हैं। एक कह रहे सर याद नहीं, ये याद करना है मुझे, इसकी कोई ट्रिक बता दो। यार ट्रिक से नहीं आएगा मैथ्स, मैथ्स आएगा आपका प्रैक्टिस से, ठीक है। जितना प्रैक्टिस करोगे उससे आपका मैथ्स आएगा। ऐसे मतलब ट्रिक लगती है, बहुत जगह ट्रिक लगती है, लगाना चाहिए एग्जाम में आपके टाइम को सेव करने के लिए, लेकिन बेसिक कंसेप्ट जब तक क्लियर नहीं होंगे। और देखो यार CTET का एग्जाम ऐसा एग्जाम है जो आपका बेसिक कंसेप्ट यहाँ पर स्ट्रॉन्ग करता है। अगर यहाँ पर आपने मैथमेटिक्स को अच्छे तरीके से पढ़ लिया तो बाकी के एग्जाम में आपको फिर इतनी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन ने दिया हुआ है ग्यारह इकाइयां। क्या दिया हुआ है? ग्यारह इकाइयां। तो ये रही आपकी ग्यारह इकाई, ठीक है। उसके बाद दिया है प्लस दस दहाइया, तो इसमें प्लस कर दो दस दहाइया, ठीक है, प्लस कर दो आपकी दस दहाइया। उसके अलावा बारह सैकड़े, तो इसके अलावा प्लस कर दो इसके अंदर आपका बारह सैकड़े, ठीक है, सैकड़े से इसको कर दिया। और माइनस दिया है एक हजार, तो माइनस कर दिया इसके अंदर आपका एक हजार। अब बताओ यार इसके अंदर कुछ है, सिंपल सा छोटा बच्चा भी इसको यहां पर सोल्व कर देगा। बताओ इसके अंदर क्या हो जाएगा आपका, ग्यारह प्लस दस किससे करेंगे आपका हो जाएगा सौ, प्लस ये हो जाएगा आपका बारह सौ हो जाएगा, माइनस एक हजार। अब ये भी मैं करूँ, ये आप लोग इसको कर लोगे, ठीक है। तो बारह सौ प्लस सौ तेरह सौ और तेरह सौ ग्यारह क्या हो जाएगा, तेरह सौ ग्यारह माइनस एक हजार। तो तेरह सौ ग्यारह में से अगर हम लोग एक हजार को घटा देंगे क्या बचेगा, तीन सौ ग्यारह बचेगा। आंसर आपका सेकंड सही हो जाएगा। कई बार ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ठीक है भाई, बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा एक और क्वेश्चन। अब देखो ये क्वेश्चन यार ऐसा लगेगा कि यार मतलब इतना आसान क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है, कई बार ये वाले क्वेश्चन आपके एग्जाम में है। अब ये क्वेश्चन बेसिकली ज्यादातर क्वेश्चन आपके नंबर से रिलेटेड आपके एनसीईआरटी में से लिए हुए हैं, ठीक है। अब एनसीईआरटी में ऐसी क्वेश्चन आते हैं। अब ये क्वेश्चन आपका पेडागोजी के अंदर भी देखने को मिलता है। आपको ध्यान होगा कि मैंने पेडागोजी के अंदर करा है कि जब बच्चा मान लीजिए बच्चों को लिखने को कहा गया पांच हजार छत्तीस, बट उसने लिख दिया पांच सौ छत्तीस, पेडागोजी वाली क्लास में आया था ना मैराथन के अंदर आपका है, ठीक है। तो बच्चा यहाँ किस प्रकार से गलती को कर रहा है, तो आप पेडागोजिकल के अंदर भी आता है, न्यूमेरिकल के अंदर भी आता है, ठीक है।
यहाँ पर क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि 10 करोड़ 10 करोड़ बीस हजार दो सौ तीन को अंकों में यहां पर लिखना है। किसमें लिखना है यहाँ पर? अंकों में यहां पर लिखना है, फिगर्स में यहां पर आपको लिखना है। तो देखो भाई 10 करोड़ किसके अंदर होगा, ये तो आपके 10 करोड़ दिख नहीं रहे, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, तो 10 करोड़ पहला मिल गया। 10 करोड़ बीस हजार, तो ये बीस हजार नहीं है, दो हजार दो सौ तीन है, ये तो आपका गलत हो गया। ये आपका देखो 10 करोड़ 10 करोड़, उसके अलावा दिया आपके सामने बीस हजार, बीस हजार, उसके अलावा 203, कितना 203, तो 203, फोर्थ आंसर यहां पर से हो जाएगा। अगर बच्चा इस प्रकार की गलती कर रहा है, अब क्वेश्चन आपके एग्जाम में पेडागोजी में आता है, अगर बच्चा इस प्रकार से गलती कर रहा है तो आप लोग उसका समाधान किस प्रकार से कर सकते हो, ठीक है। तो जो जो वहां पर आपको ऑप्शन हो उसी के अकॉर्डिंग मतलब आंसर बन सकता है, ऐसे सटीक नहीं बताया जा सकता, बताया जा सकता। बट आप लोग यहाँ पर कह सकते हो कि बच्चों ने नंबर का जो आपका कंसेप्ट है उसको सही से नहीं समझा, बच्चों ने आपकी जो वैल्यूज है जो फिगर है उसके कंसेप्ट को यहाँ पर सही से नहीं समझा, यहाँ पर आपके स्थानीय मान ये आपके जो भी दिए हुए ठीक है उसको बच्चे ने यहाँ पर सही से नहीं समझा। तो इस प्रकार की मतलब बेसिक बच्चे ने गलतियां करी है तो इस प्रकार की वो गलती करता है, ठीक है। अब ये जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं ये सभी क्वेश्चन आपके नंबर से लिए हुए क्वेश्चन है। जैसे एक और क्वेश्चन आ गया कि छह अंकों की संख्या, ये छह अंकों की संख्या एक दो तीन चार पांच छह, हाँ एग्जामिनर पे वही भरोसा नहीं रहता कभी कभी, इसमें के भी दिया हुआ है, तो इसमें के का क्या मान होगा यदि वह संख्या छह से विभाज्य हो, छह से डिविजिबल हो। तो बताओ यहां पर के का क्या मान होगा वो आपको बताना है। यार अब एक काम करो, यहाँ के की जगह कोई भी एक नंबर रख लो, ठीक है, पांच छह, बताओ क्या नंबर आप लोग रख रहे हो, पांच छह दो तीन चार। अब बताओ के की जगह क्या नंबर आप लोग रख रहे हो, आप लोग मुझे बताइए क्या नंबर आप लोग रख रहे हो, ठीक है। चार रखा, चार है ऑप्शन में है, चार ऑप्शन के अंदर है, तो अगर आपने रखा चार, ठीक है, तो इसको सीधा नंबर रख के कर देना, जीरो रख के एक रख के, आपने बताया चार तो चार रख के, इसको छह से काटना, तो देखो छह से कटता है नहीं कटता, काटते हैं भाई, छह से काटते हैं, छह नम चौवन, दो बीस, छत्तीस अट्ठारह, चार छह छह छत्तीस, छह सत्ते बयालीस, एक छह दूनी बारह, छह चौका चौबीस, काट गया भाई, बिल्कुल सही आप लोगों ने बताया। ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो सीधे आपके ऑप्शन से होते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने एक और क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने एक और क्वेश्चन, और ये भी आपको कैसे करना है, ये भी करना है आपको ऑप्शन के थ्रू करना है। देखिए क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित विकल्पों में से वह संख्या चुनिए जो तीन तथा चार से तो विभाज्य हो परंतु नौ से आपकी विभाज्य यानी नौ से आपकी डिविजिबल ना हो। तीन चार से तो आपकी डिवाइड हो जाए पूरी, बट नौ से ना होती हो आपकी। जैसे पहले नंबर में लेता हूं पांच सौ अट्ठासी, तो पांच सौ अट्ठासी को पहले तीन से डिवाइड करो, किससे, इसको तीन से डिवाइड करो, तीन से डिवाइड हो जाएगा, तीन से डिवाइड करके देखो तीन एकम तीन, दो बचे अट्ठाईस, तीन नम सत्ताईस, एक बटा तीन छंगा अट्ठारह, तो ये आपका तीन से डिवाइड हो गया। अब इसको चार से डिवाइड करो, चार एकम चार, अट्ठारह बचे चार चौक सोलह, दो बचे आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, तो चार से भी डिवाइड हो गया। अब ये देखो क्या ये नौ से डिविजिबल है या नहीं है, विभाज्य है या नहीं है। नौ से काटो, अगर नौ से इसको काटते हैं तो नौ चिका चौवन, चौवन के बाद आपका चार बचा अड़तालीस और नौ पंजे पैंतालीस, नौ से आपकी नहीं होती, तो आंसर यही आपका सही हो जाएगा। ये दो बड़े बेसिक से क्वेश्चन थे, बड़े आसान से क्वेश्चन थे, जिसको आपको सिर्फ ऑप्शन के थ्रू यहां पर करना है, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने एक और क्वेश्चन, एक और बड़ा सदाबहार क्वेश्चन सीबीएसई वालों का। कभी भी हर बार ये पूछ लेगा, कोई भी नंबर दे देगा, फलाने फलाने में क्या जोड़ा जाए, फलाने फलाने में क्या घटा जाए। कभी यहां पर आपको जोड़ दे देगा, कभी इसकी जगह आपको यहां पर घटा दे देगा, ठीक है। इस प्रकार से दुनिया भर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में भर रखे हैं CTET वाले में। अब देखो इसमें क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना, सिंपल इसके अंदर आपको यहां पर दिया है आपके सामने कि 201 गुना 105, इसमें क्या जोड़ा जाए, तो इसमें क्या जोड़ा जाएगा वही जोड़ लो जो हम लोग स्कूल टाइम से बचपन से जोड़ते आ रहे हो, माना एक्स <laughs> तो इसके अंदर आप लोग एक्स जोड़ लो, क्या जोड़ लो, एक्स जोड़ लो, जिससे क्या बन जाए इक्कीस हजार एक सौ इकहत्तर बन जाए। क्या हो जाए, इक्कीस हजार एक सौ इकहत्तर बन जाए। अब यार इसको सोल्व कर दो। अब देखो सोल्व आप लोग कर सकते हो, इसके अंदर मुझे बताने की जरूरत नहीं है। इन दोनों के आप लोग मल्टीप्लाई कर देना और मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी आ जाए इसमें से घटा देना, एक्स की वैल्यू निकल कर आ जाएगी, आंसर आपका यहां से निकल कर आ जाएगा। ये तो बड़ा सिंपल है, ठीक है। बस एग्जामिनर यहां पर आपको या तो जोड़ दे देगा, यहां पर आपको या तो जोड़ दे देगा या फिर यहां पर आपको घटा दे देगा। ऐसे प्रीवियस ईयर के अंदर आपके खूब दबा के क्वेश्चन भरे हुए, ठीक है। तो ये आपका आंसर निकल कर आ जाएगा, ये तो कर, कर सकते हो जोड़ घटा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या आपका आंसर निकल कर आया, ठीक है। सेकंड के साथ जा रहे हो, हाँ मतलब जोड़ घटा में देख लेना जो भी इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने तो जोड़ का छोटा सा काम आपके ऊपर दे दिया। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन को यहां पर हम लोग देखते हैं, ठीक है। क्या है भाई ये कमेंट, सर प्लीज इंग्लिश की मैराथन क्लास करा दीजिए। अमिता मैंने बताया तो इंग्लिश की कल होगी आपकी, आठ बजे होगी कल जो आपकी इंग्लिश की मैराथन होगी, ठीक है। क्योंकि हिंदी की मैंने करा दी, इंग्लिश करा दी, और संस्कृत के जो भी आपके टॉपिक होते हैं वो आपके हिंदी वाली से बिल्कुल मैच होते हैं। तो जो मैंने आपको हिंदी की मैराथन क्लास कराई हुई है उसको जाके देख लेना, संस्कृत आपकी ऑलरेडी वैसी हो जाएगी, ठीक है, उसमें तो कोई टेंशन नहीं रहेगी आपकी। क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, स्केल, पेंसिल तथा रबड़, ये क्रम से क्या है, छह, दस तथा बारह के पैकेटों में उपलब्ध है, ठीक है। यदि कोई दुकानदार तीनों वस्तुएं समान संख्या में खरीदना चाहता है, कितनी बराबर में खरीदना चाहता है, तो उसे स्केल, पेंसिल तथा रबड़ के क्रम से कम से कम कितने पैकेट खरीदने होंगे। देखिए जब भी बात आ जाए कम से कम की बात आ जाए, तो जब भी आपसे कम से कम पूछा हो तो हमें जो भी नंबर्स का आपको पूछा हो, संख्या दी हो, तो उनका हमको यहां पर एलसीएम निकालना होता है, जब भी आपके एग्जाम में कम से कम दिया हो, ठीक है। तो इनका एलसीएम निकाल लो भाई आप लोग, क्या है संख्या छह है, उसके अलावा दस है, उसके अलावा बारह है, इनका आप लोग एलसीएम निकाल लीजिए। निकालो भाई, दो से काटो, दो तिया छह, दो पंजे दस, दो चीके बारह। अब किससे कटेगा, तीन से, तीन एकम तीन, पांच, तीन दूनी छह, पांच दूनी दस, दस तिया तीस, तीस दूनी साठ। तो कितना निकल कर आया, एलसीएम निकल कर आया साठ कम से कम। बट इसने कहा कि तीनों वस्तुएं समान संख्या में खरीदना चाहता है, तो आप लोगों को बताना है, तीनों संख्याओं के संदर्भ में बताना है। तो देखो तीनों संख्या क्या है, एक एक करके देख लो, साठ बटा छह, साठ बटा दूसरी कौन सी है भाई दस, और तीसरी है साठ बटा बारह है। इसको काट के देखना भाई, छह से इसको काटा तो दस आ गया, दस चिका साठ आ गया, ये आ गया आपकी छह आ गई और बारह पंजे साठ आ गया। तो कितनी आई जो इसने क्रम से कम से कम कितने पैकेट खरीदने होंगे, तो आपका दस, छह और पांच कहा है ऑप्शन में, दस छह पांच, आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। ठीक है, आप लोग किसके साथ जा रहे हो, थर्ड के साथ जा रहे हो, थर्ड बिल्कुल आपका यहां पर सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके सामने एक और क्वेश्चन आ गया, इस क्वेश्चन के ऊपर एक बार नजर डालिए और फिर ये नंबर के क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद अगले टॉपिक की ओर हम लोग यहां पर बढ़ेंगे। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है आपके सामने स्क्रीन पर। एक संख्या 80 के आधे से अधिक है, 80 का आधा कितना होगा 40, यानी ये संख्या 40 से अधिक है। सीधे ऑप्शन में से देख लो, बाकी कुछ मत करो अपनी तरफ से, सीधे ऑप्शन के अंदर देखो 80 के आधे से अधिक है और यह चार दहाई से अधिक है। चार दहाई का मतलब होता है 40 और छह दहाई से कम है, यानी 60 से आपकी कम है ये। ठीक है, ये तो आपकी होने से इसके अंकों का जो योगफल है वो छह है, यानी जो इसके दो अंक हैं इनका योगफल कितना है छह है। तो ये तो आपके होने से रही, ये तो दस बनना है, पांच और एक छह, एक तो ये हो गई और चार और दो छह एक ये आपकी देखने को मिल गई। ठीक है, अब आपको बताना है कि इसका दहाई का जो अंक है इकाई के अंक का दुगना है, दहाई का अंक जो है इकाई के अंक का दुगना है, तो कौन सी संख्या है, ये वाली संख्या आपके सामने स्क्रीन पर मिल जाएगी। ठीक है, अच्छा देखो आप लोगों ने एक वर्ड सुना होगा ट्विन प्राइम नंबर, आप लोगों ने सुना है ट्विन प्राइम नंबर। ठीक है, ये भी CTET में आपके एग्जाम में आता है ट्विन प्राइम नंबर। अगर बात आ रही है आपके सामने ट्विन प्राइम नंबर की बात आ रही है, अब देखो प्राइम नंबर आप लोग लिख लीजिए। ठीक है, मान लीजिए आप लोगों ने प्राइम नंबर लिख लिया दो तीन पांच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, इस प्रकार से प्राइम नंबर लिख लिया। अगर आपसे एग्जामिनर एग्जामिनर पूछ ले ट्विन प्राइम नंबर पूछ ले, क्या पूछ ले, ट्विन प्राइम नंबर पूछ ले। इस नंबर को देख के मुझे ध्यान आया क्योंकि आपके एग्जाम में यह भी पूछा गया था। तो ट्विन प्राइम नंबर के अंदर आपको वो नंबर देखने हैं जिनके बीच में डिफरेंस आपका दो आ रहा है। ठीक है, तो जैसे तीन और पांच के बीच में कितना डिफरेंस आ रहा है, दो का आ रहा है। पांच और सात के बीच में कितना डिफरेंस आ रहा है, दो का आ रहा है। ठीक है, तो इस प्रकार से दो का जो डिफरेंस आता है वो आपके ट्विन प्राइम नंबर आ जाएगा। ठीक है, आप लोग इसके अलावा और भी देख सकते हो जो भी आपका है। ठीक है, ठीक है, संस्कृत देखो मैंने संस्कृत का बताया तो आप हिंदी के लीजिए एक बार, उससे आपका कवर हो जाएगा, और बस लैंग्वेज के अलावा और कुछ भी नहीं है उसके अंदर। ठीक है, तो उससे आपका कवर हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके सामने एक और क्वेश्चन आ गया, ये रहा एक और क्वेश्चन नंबर से लिया हुआ। अभी आपके सामने दिया हुआ है कि पांच क्रमागत सम संख्याओं का योगफल, यानी आपके पांच क्रमागत सम संख्या पूछ ली, उनका योगफल साठ है। यदि अगली संख्या दो सम संख्या भी उसमें जोड़ दी जाए तो योगफल आपका क्या होगा। तो देखो जब इस प्रकार का क्वेश्चन आ जाए, पांच सम संख्या, उनका क्रमागत का योग, वो जो भी कुछ पूछा जाए, उसको simple as it is x मान के कर लेना। पाँच क्रमागत यानी जो आपकी कंजेक्यूटिव है, लाइन से है, सम संख्या का योगफल पूछा है। ले लेते हैं भाई पाँच सम संख्या, एक मैंने x ले दी, उसके बाद आपकी x प्लस टू हो जाएगी, उसके बाद आपकी x प्लस फोर हो जाएगी, उसके बाद आपकी x प्लस सिक्स हो जाएगी, उसके बाद x प्लस आठ हो जाएगी। तो पाँच मैंने कंजिक्यूटिव यानी कि जो क्रमागत है, एक क्रम से मैंने सारी सम संख्या ले दी जो पाँच आपकी दी हुई है, ठीक है। और इनका योगफल कितना दिया है, इनका योगफल दिया एग्जामिनर ने आपका साठ यहाँ पर योगफल दिया है। यदि यदि अगली अगली को ऊपर पहले जाएँगे, पहले x की वैल्यू तो निकाल लो, ठीक है, हमेशा x की वैल्यू हम लोग निकालते हैं। तो जोड़ो भाई इनको, इनका सम दिया है ना, इनका जोड़ यहाँ पर दिया तो जरा जोड़ो, एक एक्स, एक एक्स, दो एक्स, तीन एक्स, चार एक्स और पांच एक्स, ये कितना आ गया, ये आ गया आपके सामने पांच एक्स प्लस दो, दो और चार दो छह, छह और छह बारह, बारह और आठ बीस, ये कितना आ गया, बीस आ गया, is equal to आपका साठ आ गया। तो पांच एक्स is equal to आपका साठ में से ये उधर जाके घट जाएगा बीस, क्या हो जाएगा चालीस, और x की वैल्यू कितनी आ जाएगी पांच अट्ठे चालीस। तो x की वैल्यू आ गई हमारी आठ, कितनी आ गई हमारी x की वैल्यू आठ आ गई। अब आगे देखते हैं आगे क्या क्वेश्चन कहता है। यदि अगली दो सम संख्याएँ भी उसमें जोड़ दी जाए, अगली दो सम संख्या क्या होगी, x प्लस आठ के बाद x प्लस दस हो जाएगी, x प्लस आपकी बारह हो जाएगी। अगर इसमें जोड़ दी जाए, ठीक है, जो आपका ये साठ है, तो कितना आएगा, देखो x की वैल्यू कितनी आई, x की वैल्यू आई आपकी आठ, कितनी आई x की वैल्यू, x की वैल्यू आई आपकी आठ, तो आठ प्लस दस और आठ प्लस बारह कितनी हो जाएगी आपकी, दस और आठ अट्ठारह, और ये हो जाएगी आपकी बारह और आठ बीस, और उसमें जोड़ दिया जाए, ठीक है, और इसमें जोड़ दिया जाए तो ये हो जाएगी आपकी साठ। इनको जोड़ने पर क्या बना आपका, जोड़ लो भाई यहां पर आठ का आठ आ गया, छह दो आठ, आठ और एक नौ, नाइनटी एट, नाइनटी एट आंसर यहां पर फोर्थ आंसर सही हो गया, ठीक है। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, फोर्थ के साथ आप लोग यहां पर सही जा रहे हो, ठीक है। और मैथ्स की क्लास में कम लोग लाइव आते हैं, पता नहीं भाई <laughs> क्या इनको खौफ रहता है मैथ्स की क्लास के अंदर, ये तो भगवान ही जाने। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। ये क्वेश्चन और बहुत आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, जरा इसके ऊपर यहाँ पर नजर डालते हैं और सोचो हमारी के अंदर इतने लाइव है, ठीक है, और दुनिया के अंदर कितना बुरा हाल हो रखा होगा, ठीक है। हमारे में लगभग आप लोग पच्चीस हजार के करीब लाइव हो, ठीक है। आप पिछली बार मैथ्स की न्यूमेरिकल के अंदर आए थे, हमारे पैंतीस छत्तीस हजार लाइव आए थे, ठीक है। तो वरना आप सभी को पता है ज्यादातर लाइव क्लास पचास हजार इस हिसाब से चलती है, ठीक है। सीडीपी में सत्तर पहुंची, बट मैथ का यार फोबिया है, मैथ का डर है, ये तो मैंने देख लिया, ठीक है, जो कि आप लोग खुद देख रहे हो कि कहाँ सत्तर हजार लाइव आते हैं और कहाँ पच्चीस हजार मैथ्स के न्यूमेरिकल के अंदर। अब पता नहीं इतने आसान न्यूमेरिकल के अंदर भी आप लोग भागते हो, बच्चों जो भागते हो उनका क्या करें। अगला क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर है। एक विभाजन के प्रश्न में, एक डिवीजन के क्वेश्चन में भाजक भागफल का छह गुना है और आपका जो शेषफल है, रिमाइंडर है, उसका दोगुना है। यदि शेषफल छह है तो संख्या क्या होगी। चलो भाई नजर डालते हैं यहां पर। मैंने एक आपको फॉर्मूला बताया हुआ है, भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल प्लस शेषफल, यानी कि आपका जो रिमाइंडर होता है। ये मैंने आपको फॉर्मूला बताया हुआ है, रट लो इसको, लिख लो अपने रजिस्टर के अंदर, ठीक है, काम आएगा, एक नंबर आपको दिला के चला जाएगा। अब देखो यहां पर उसने कहा है सिर्फ एक चीज के बारे में हमें पता है, भाजक भागफल का छह गुना है, हमें नहीं पता कौन कितना है। उसने सिर्फ दे दिया शेषफल छह है। क्या दे दिया उसने? रिमाइंडर उसने दे दिया कि जो आपका शेषफल है, रिमाइंडर है, वो यहां पर कितना है, छह दे दिया, ठीक है। अब सोल्व करते हैं यहां पर इसने दिया है कि जो भाजक है भागफल का छह गुना है और शेषफल का दुगना है। ये जो भाजक है ये क्या है, शेषफल का कितना है, शेषफल का दुगना है। अगर वो छह है तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका बारह हो जाएगा, ठीक है। अब एक बार और देखते हैं, भाजक भागफल का छह गुना है। अब भागफल हमें पता नहीं, लेकिन इसका ये कितना है, छह गुना है। अगर मान लीजिए आपका दो हो जाएगा तो दो ची का बारह, तो छह गुना कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। अब उसने पूछा है कि आ, सीधा आपका जो भाज्य है अब यहां पर क्या भाज्य हो जाएगा, ठीक है। अब सिंपल सा निकाल दो यार, अब इसके अंदर तो कुछ बचा भी नहीं है, बताओ कुछ बचाओ। तो बारह गुना दो प्लस छह कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका बारह दूनी चौबीस, चौबीस और छह तीस, कितना निकल कर आ गया, तीस आंसर निकल कर आ गया, आंसर फर्स्ट आ गया, ठीक है। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहां पर? आप लोग किसी के साथ नहीं जा रहे, आपके कमेंट रुक गए, ठीक है, एक सेकंड को फर्स्ट के साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है भाई, तीस तीस, वेरी गुड। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन के ऊपर हम लोग नजर, ओ सॉरी, अगले टॉपिक पर हम लोग अभी यहां पर आ गए, ठीक है। नंबर से रिलेटेड जो जो आपकी टाइप होती है वो सभी मैंने आपको बता दी। अब दूसरी टाइप आपके सामने आ गई, इसके ऊपर नजर डालिए, ठीक है। देखिए अब दूसरी टाइप आती है आपकी मेजरमेंट की। मैंने आपको बताया हुआ है एक क्वेश्चन तो मेजरमेंट का आपके पेडागोजी के अंदर आता है, किसके अंदर आता है, एक क्वेश्चन आता है आपके पेडागोजी के अंदर आता है, और एक क्वेश्चन आपके आता है ये जो आपके न्यूमेरिकल चल रहे हैं इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। ज्यादातर जो पंद्रह पंद्रह का आपका स्लॉट रहता है ना जो आपके एग्जाम में आती है, इसमें से एक एक टॉपिक आपके ऐसे जो दोनों के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये वाला भी ऐसी टॉपिक है, क्योंकि यार सारा टॉपिक एनसीईआरटी से लिया हुआ है। एनसीईआरटी में बच्चों को वही चीज पहले समझाई हुई है न्यूमेरिकल की फॉर्म में, और फिर इसका पेडागोजिकल व्यू आपसे पूछा हुआ है, ठीक है। अब देखिए मेजरमेंट का एक क्वेश्चन कैसे करना होता है, यहां पर चीजों को पहले आपस में कन्वर्ट करना है, ठीक है, उसकी क्वांटिटी को कन्वर्ट करना है, मेजरमेंट करना है चीजों का, ठीक है। अब कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा, जैसे सामने एक आपको ट्रिक दी हुई है, ये साम बीच में लिख लेना लीटर, मीटर और ग्राम, और इधर ही आपके डेका, हेक्टो, किलो, मिली, सेंटी और डेसी आ जाएगा। सबसे ज्यादा आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किलो वाला पूछा जाता है, मैं आपको पहले बता देता हूं, उसके अलावा सेंटी पूछा जाता है, मिली वाला तो सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, डेसी कभी कभार आया, वरना आ, मुझे नहीं लग, लगता इतना आया हो, लेकिन सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये पूछे गए। सबसे पहले जो आपका पेपर हुआ था 2011 में, 2011 के मुझे अभी भी ध्यान है, शायद 2011 था, उसके बाद वाला पेपर था, उसके अंदर एक बार आपके डेका हेक्टा आए थे, वरना तब से आपके जब से पेपर चल रहा है CTET का, यही आपको देखने को मिल रहा है। इसके अंदर आपको कैसे कन्वर्ट करना होता है, देखिए इसके अंदर आपको कन्वर्ट करना होता है, जब आप लोग इधर से जा, इधर जाओगे तो आपको क्या काम करना है, आपको चीजों की आपस में मल्टीप्लाई करती जानी है, ठीक है। ऊपर की लाइन कैसी है, मल्टीप्लाई की। अगर आपको इधर से इधर जाना है तो आपको चीजों की डिवाइड करते जाना है, यानी भाग करते जाना है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि, क्वेश्चन आपसे पूछ, आ, पूछ ले यहां पर कि एक लीटर में, एक लीटर में, या आपसे पूछ लिया एक लीटर में कितने आपके मिलीलीटर होते हैं, तो अगर आप लोग इधर को जाओगे तो इसके बीच में दस का आपका गैप है, इसके बीच में आपका फिर दस का है, सौ का हो जाएगा, इसके बीच में आपका फिर हजार का हो जाएगा, तो एक हजार आपके मिलीलीटर आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अच्छा मुझे बताओ आ, एक किलोलीटर में कितने लीटर हो जाएंगे, या आप मुझे बताओ एक मीटर में कितने किलोलीटर हो जाएंगे, कितने किलोमीटर हो जाएंगे, जरा बताइए, ठीक है। <laughs> या तो एक मीटर, एक मीटर बराबर कितने किलोमीटर है ये आप लोग बताइए, या बताइए कि एक किलोमीटर में कितने मीटर हो जाएंगे, इसको जरा ऑप्शन के अंदर बताइए, आप लोग समझ जाओगे, ठीक है। इसके अंदर कुछ भी नहीं है, सिर्फ चीजों को कन्वर्ट करना है और आपसे यही इसी प्रकार का क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। तो मेजरमेंट का एक छोटा सा टॉपिक है जो मैं आपको बता रहा हूं, इसके अंदर और कुछ भी नहीं है आपके सामने। अब जरा देखिए क्वेश्चन आपके सामने कैसे दिया हुआ है। किसी ड्रम में दो लीटर 520 मिलीलीटर लीटर तेल है, कितना है दो तो आपका लीटर में दिया है, ध्यान से देखना लीटर में दिया हुआ है, और 520 आपको जो दिया हुआ है आपको दिया है मिलीलीटर में दिया है। या तो लीटर को मिलीलीटर के अंदर करो या मिलीलीटर को लीटर के अंदर करो, क्योंकि यहां पर आपका लीटर दिया हुआ है, लीटर दिया हुआ है तो हम मिलीलीटर को लीटर के अंदर कन्वर्ट कर देंगे, दोनों को जोड़ दो भाई, आ, कितना हो जाएगा इसमें, एक लीटर में एक हजार मिलीलीटर होता है, तो ये आपका जोड़ दो इसको दो सौ तिरसठ पॉइंट पांच सौ बीस आपका लीटर हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसा दिया है कि इस तेल को एक ही माप के 45 बर्तनों में भरा जाता है, ठीक है, कितने बर्तनों में भरा जाता है 45, तो ऐसे 25 बर्तनों में कितने कुल कितना तेल होगा, इसको कितने बर्तनों में भरा जाता है, इसको भरा जाता है आपके 45 बर्तनों में, तो पूछे कितने, ऐसे 25 बर्तनों में, तो ऐसे 25 बर्तनों में कितना आपका तेल होगा, ये तेल जो आपका निकल कर आ जाएगा लीटर के अंदर आ जाएगा, कर देना काटा पीटी, आंसर आपका निकल कर आ जाएगा, और इसमें कुछ भी करने के लिए आपका नहीं है, ठीक है, सिर्फ काटा पीटी है। अब मैं गुणा भाग करता हुआ सही थोड़ी लगूंगा <laughs> छोटे बच्चे की तरह। देखिए अगला क्वेश्चन देखते सामने स्क्रीन पर, यार देखो कितना लड्डू सा क्वेश्चन है, कितना आसान क्वेश्चन आपके सामने। ऐसे क्वेश्चन को एग्जामिनर ऑप्शन के अंदर पूछता है। अब देखिए इसने क्या दिया है, 800 सेंटीमीटर, 80 मीटर और 8 किलोमीटर दे दिया। अब देखिए इसको आपको किस में करना है, मीटर के अंदर करना है, किस में करना है, मीटर के अंदर कन्वर्ट करना है। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं आपके, एक मीटर में, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, एक मीटर में होते हैं आपके 100 सेंटीमीटर होते हैं। तो 800 सेंटीमीटर कितने मीटर में हो जाएंगे, 8 मीटर में हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, 8 मीटर में हो जाएंगे। एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, 1000 मीटर होते हैं। कितने होते हैं, 1000 मीटर होते हैं। तो 8 किलोमीटर में कितने हो जाएंगे, 8000 मीटर हो जाएंगे। कितने, 8000 मीटर। तो यहां पर देख लो भाई 8000, यहां पर देख लो, तो ये कितना हो जाएगा, 8088 हो जाएगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, 8088, यहां पर आंसर आपका निकल कर आ जाएगा, फोर्थ आंसर आपका सही हो जाएगा।
ठीक है भाई, एक मीटर बराबर ज़ीरो पॉइंट वन, क्या बताया आपने? अच्छा उसका, इस वाले को बता रहे हो आप लोग। हाँ बिल्कुल ठीक। देखो जो ये मैंने आपको बताया हुआ है, इससे आप लोग यहाँ पर बता सकते हो। अगर हम लोग इधर जाते हैं, ये जो लाइन इधर खिली हुई है, तो हमको चीजों को यहाँ पर डिवाइड करना है। सभी के बीच में दस दस का डिफरेंस है, चाहे उधर से उधर जाए चाहे उधर से उधर जाए, ठीक है। अगर हम लोग इधर से इधर जाएंगे तो आपको फिर दस दस की मल्टीप्लाई करती जानी है, ठीक है। ये आप लोग समझ गए। जैसे यहाँ पर आपका मीटर वाला पूछा था, तो एक किलोमीटर में कितने मीटर हो जाएंगे आपके, एक हजार मीटर हो जाएंगे, ठीक है। मल्टीप्लाई करते जाओ क्योंकि सभी के बीच में दस दस का गैप है तो एक हजार हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी मीटर की, ओ सॉरी <laughs> मेजरमेंट की टाइप होगी जो आपके सामने यहां पर खत्म होती है। अब नेक्स्ट टाइप आपके सामने आ गई पैटर्न की। किसकी आ गई? पैटर्न की। नेक्स्ट टाइप आपके सामने देखने को मिलेगी। पैडागोजी वाले के अंदर मैंने आपको करा दिया कि पैटर्न क्यों कराने पड़ते हैं, क्यों कितने जरूरी होते हैं पैटर्न कराने, क्या इनकी महत्वता होती है, बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी जागती है, बच्चा इसके अंदर क्या काम करता है, क्यूरियोसिटी के साथ यहाँ पर बच्चा सीखता है, अपने बेस को स्ट्रॉन्ग करता है, स्पेशल अंडरस्टैंडिंग इसके अंदर बढ़ती है, अलजेब्रा मैथमेटिक्स की नॉलेज यहाँ पर बच्चा लेता है, स्ट्रक्चर नॉलेज इसके माध्यम से बच्चा करता है। इसलिए हम बच्चों को पैटर्न सिखाते हैं। तो आपके एग्जाम में जो आपको क्वेश्चन अभी आपके सामने देखने को मिलेगा, उसको देखने के बाद ये मत कहना सर ये तो रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया, ये पैटर्न का क्वेश्चन होता है जो बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी जगाते हैं, ठीक है। और न्यूमेरिकल के अंदर कैसे क्वेश्चन आते हैं वो अभी मैं आपको करके दिखाता हूं और सामने स्क्रीन पर उसके ऊपर यहां पर नजर डालते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने स्क्रीन पर। अब देखो इसको देखकर आप लोग सोचोगे कि यार ये तो सीरीज बननी है, तो इसका मतलब यार ये तो रीजनिंग का क्वेश्चन होगा, बट ये रीजनिंग का क्वेश्चन नहीं होता, ये आपके पैटर्न का क्वेश्चन होता है जो एनसीईआरटी के अंदर आपका चैप्टर दिया हुआ है पैटर्न के नाम से, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन दे दिया आपके सामने, अब इसको सोल्व करते हैं मेरे साथ। देखिए यहां पर अगर मैं देखूं ए बी सी और डी, तो अगला क्या हो जाएगा, अगर मैं अल्फाबेट की बात करूं तो ई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। ये तो आपका होने से रहा, ये तो आपका कट गया, ठीक है। आगे देखते हैं भाई आपका, आगे आपके दिया हुआ है कि इसमें क्या काम करी, एक की मल्टीप्लाई करी तो एक हो जाएगा, ठीक है। चार की मल्टीप्लाई दो से करी तो चार दूनी आठ हो जाएगा, नौ की मल्टीप्लाई तीन से करी तो नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा, सोलह की मल्टीप्लाई आपसे चार करी तो चौसठ हो जाएगा। अगला जो भी नंबर आएगा यहां पर उसकी मल्टीप्लाई पांच से करनी पड़ेगी। अभी हमें नंबर नहीं पता नंबर क्या है, ठीक है। अब नीचे से देखते हैं नंबर क्या आएगा आपका। नंबर के ऊपर यहां पर नजर डालते हैं, एक और एक के बीच में तो आपका एक है, चार दुनिया आपका आठ है, नौ तिया आपका सत्ताईस है, चार चौक आपका सोलह है। अगला आपके सामने क्या हो जाएगा, अगला आपके सामने हो जाएगा पांच हो जाएगा, और पांच की मल्टीप्लाई क्या काम करेंगे, पांच से करेंगे तो आपका पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका सामने पच्चीस हो जाएगा। तो पच्चीस ई आपका पच्चीस सौ का सौ पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, ऊपर मल्टीप्लाई करनी है ना, तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस आपका ई हो जाएगा, आंसर आपका थर्ड से हो जाएगा। अब इसके अंदर देखिए करने के लिए कुछ भी नहीं था, ठीक है। आप लोग थर्ड के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक है, कुछ नहीं था इसके अंदर करने के लिए। ये आपका पैटर्न का क्वेश्चन है, ठीक है। यहां पर लिखा भी हुआ है कि निम्न पैटर्न में अगला क्या आएगा, तो यहां पर पैटर्न पूछ लिया कि पैटर्न में अगला क्या आएगा, तो यार सिंपल बता सकते हो क्या आएगा, ऊपर आपके पांच पांच का चल रहा है और नीचे आपका इस प्रकार से देखने को मिला है, ठीक है। तो आप लोग समझ गए पैटर्न का।
या फिर सिंपल सा आ रहा है कि यहाँ पर एक आ रहा है, यहाँ पर आपके देखिए दो आ रहे हैं, मतलब दो का एक का स्क्वायर है या दो का स्क्वायर है या तीन का स्क्वायर है या चार का स्क्वायर है, यहाँ पर पांच का स्क्वायर हो जाएगा आपका, पच्चीस हो जाएगा, तो पच्चीस इंटू पांच तब भी आपका आ जाएगा। मतलब कई पैटर्न इसके अंदर निकल रहे हैं, ठीक है। चलिए एक और पैटर्न का क्वेश्चन देखिए इस प्रकार का देखने को मिलता है। ये देखिए इस प्रकार का जो क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पर नजर डालते हैं, ठीक है। ठीक है, एडमिट कार्ड आपका आएगा जो 18 तारीख को, ठीक है। आपका एग्जाम 20 को है ना, तो 18 को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, जिसमें आपका जो भी आपकी जगह है वहां पर आपको दिया होगा, सिटी तो आपको दे दी होगी, 18 को आएगा आपका एडमिट कार्ड, ठीक है। क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पर आ गया, निम्नलिखित पैटर्न में से अगला कथन क्या होगा। अभी आपके सामने पैटर्न दे दिया, अब बताओ इसके अंदर क्या अगला कथन होगा। एक में तीन जोड़े चार, तीन में छह जोड़े नौ, छह में दस जोड़े सोलह। अच्छा चलो सोल्व करते हैं इसको, यानी कुल मिलाकर जोड़ना है हमको, ठीक है। अब आप लोग एक बात देखोगे, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, तो पांच का स्क्वायर नहीं ले सकता मैं, सीधा पच्चीस। <laughs> आगे देखते हैं भाई, एक बार देखते हैं। यहां पर दिया हुआ है आपके सामने एक तीन छह, अगला क्या हो जाएगा, यानी एक के तीन के बीच में दो का गैप है, तीन और छह के बीच में तीन का गैप है, तो छह के और अगला जो भी आएगा उसके बीच में चार का गैप है, तो दस, दस और छह के बीच में आपका दस का गैप है, ठीक है। तो यार सिंपल निकल रहा है, उधर पच्चीस आ गया, दस आ गया, बचा क्या आपका पंद्रह, पंद्रह और दस पच्चीस, ठीक है। क्या निकल कर आ गया, देखो तीन और तीन के बीच में आपका छह के बीच में तीन का गैप है, फिर आपका चार का गैप आ गया, फिर ये आपका पांच का गैप आ गया। तो हर प्रकार से पैटर्न का एक क्वेश्चन निकल रहा है, इस प्रकार से आंसर आपका दस प्लस पंद्रह बराबर पच्चीस, थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, थर्ड के साथ जा रहे हो, ठीक है। तो ये आपके सभी आप लोग समझ गए ना, मतलब आपके एग्जाम में रीजनिंग नहीं आती कभी भी, ठीक है। कुछ बच्चे जब पहली बार आपका ये थोड़ा सिलेबस मतलब इसके बारे में बात की गई थी, तो बस बोर्ड ने इतना कहा था कि भाई हम लोग जो अपना फैक्चुअल चीजों की ओर नहीं जाएंगे, कंसेप्चुअल चीजों की ओर हमको बच्चों को लेकर जाना। तो बच्चे बहुत कंफ्यूज हो गए और कुछ उनको कंफ्यूज भी कर दिया गया कि नहीं अब तो रीजनिंग आ रही है, ठीक है। तो इस टाइम पर भी मैंने कहा था भाई रीजनिंग वगैरह कुछ नहीं आनी, ये ऑलरेडी आपके सिलेबस में है। दिक्कत सबसे ज्यादा दिक्कत ये होती है लोगों को सिलेबस नहीं पता आज तक, जो जैसा एग्जाम की तैयारी कराते हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से बच्चा बड़ा कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि कोई भी पेपर दो यार सबसे पहले उसका सिलेबस पता करो, फिर उसके बाद देखो प्रीवियस ईयर के अंदर किस प्रकार का पैटर्न आ रहा है, कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, then आप लोग पढ़ाई स्टार्ट करिए। बच्चे सबसे बड़ी गलती क्या काम करते हैं, सीधा पढ़ना स्टार्ट, भाई ये वाली किताब बढ़िया ये ले ले, भाई ये टीचर बढ़िया ये वाले। पहले अपना खुद से बेस स्ट्रॉन्ग करो, पहले अपना देखो सिलेबस को देखो, फिर पीवाईक्यू देखो, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, फिर जाकर चीजों को आप लोग करिए, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोगों को भी ये करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आ गया आपका टाइम, ठीक है, और जरूर आएगा आपका टाइम, जरूर आएगा, अपना टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा, ठीक है। तो अब टाइम से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। अब देखिए टाइम से रिलेटेड कैसे क्वेश्चन देखते हैं, जरा उसके ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डाल लेते हैं टाइम से रिलेटेड क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। अब देखिए एक एक करके डालते हैं कैसा क्वेश्चन टाइम से रिलेटेड आता है। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन इसके ऊपर डालिए, ठीक है। चलिए मेरे साथ इसको सोल्व करिए और देखता हूं कौन मुझसे पहले इसको यहां पर सोल्व करता है। अभी आंसर आपका देखता हूं कौन इससे मेरे से पहले सोल्व करता है, ठीक है। और इसके साथ मुझे एक आंसर और और बताइए, टाइम की बात आ रही है, इसके साथ में दो क्वेश्चन लिख देता हूं। मुझे बताइए आप, मैं कोई टाइम लेता हूं और साढ़े तीन घंटे, ठीक है। मैंने लिख दिया साढ़े तीन बजे दे दिया, तो साढ़े तीन बजे में आपके जो एंगल है वो आपके कितने आ रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। ये क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन जल्दी से इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है। पहले देखते हैं क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। सा, साढ़े सात दिनों में मिनटों की जो आपकी संख्या है निम्न के सेकंडों की संख्या के बराबर है। बताओ भाई, मिनटों की जो आपकी संख्या है कितनों की सेकंडों की संख्या के बराबर है? तीन घंटे, साढ़े तीन घंटे, चार घंटे, साढ़े चार घंटे। बताओ इसका आंसर। आपको मैं टाइम देता हूं अच्छा खासा, देखते हो आप लोग कितना बताते हो। साढ़े जो आपके दिन दिए हुए, ठीक है, कितने? कुछ नहीं, अभी पहले वाले का ही दे रहा हूं। इसको सोल्व करो भाई, क्या आपका सोल्व आएगा? अच्छा, ब्लास, ब्लास क्या होता है भाई आपका? चलो <laughs> नजर डालते हैं। एक दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस, ठीक है। कितने घंटे होते हैं? चौबीस। और चौबीस जो आपके घंटे होते हैं, एक घंटे में कितनी मिनट होती है? साठ मिनट होती है। ब्लास का क्या मतलब है भाई आपका? पहले इसको मल्टीप्लाई कर लो आपस में। देखो जीरो, आप तो आराम तेज तेज कर रहे होंगे, मैं तो आराम से समझा रहा हूं, जल्दी मेरे से पहले निकालो दोनों का आंसर। जीरो, छह चौक चौबीस का चार का हासिल दो, छह दूनी बारह और जो चौदह है, ठीक है। एक हजार चार सौ चालीस यहां पर निकल कर आ गया, जो हमारा यहां पर अभी मिनट निकली है, ठीक है। इसने कितना दिया, ये आपका एक दिन में निकला है, और दिन कितना दिया आपका? साढ़े सात दिन में। तो अगर मुझको इसको साढ़े सात दिन में निकालना है तो चौदह चालीस को मल्टीप्लाई कर दो, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह बटा दो से इसको मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। मल्टीप्लाई करके बताओ भाई कितना आ गया जल्दी से, ठीक है। मुझसे पहले करो यार, मुझे आसानी होगी। दो सत्ते चौदह और उसके अलावा दो दूनी चार और जीरो, ठीक है। सात सौ बीस गुना पंद्रह, बताना यार जल्दी, सात सौ बीस गुना पंद्रह की मल्टीप्लाई करके कितना आएगा जल्दी से बताओ, वरना मुझे करनी पड़ेगी मल्टीप्लाई। सात सौ बीस गुना पंद्रह की मल्टीप्लाई करके कितना आया आप लोगों का? नब्बे डिग्री नहीं, साढ़े तीन अगर बज रहे तो उसके अंदर नब्बे डिग्री नहीं आएगा। जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है, अगर घड़ी के अंदर, घड़ी के अंदर साढ़े तीन बज रहे हैं तो आपका नब्बे डिग्री नहीं आएगा, गलत आएगा। इसका बताना जरा कितना आया मल्टीप्लाई करके। सर जी मेरा नाम कभी नहीं लेते हैं। नब्बे डिग्री नहीं आएगा, नब्बे डिग्री साढ़े तीन बजे नहीं आएगा। आ, दस आठ सौ, अच्छा एक दो और बताइए, दस आठ सौ आया ना मल्टीप्लाई करके, दस आठ सौ, ज्यादातर दस आठ सौ दे रहे, मैं आपकी बात पर भरोसा कर लेता हूं। दस हजार आठ सौ जो आपकी मिनट आई है, ठीक है, भरोसा कर रहा हूं, तोड़ना मत भरोसा, वरना ये समझ लेना कि जाकर छोटे बच्चों के पैर पकड़ लेना अगर आपने मल्टीप्लाई भी सही से नहीं करी होगी तो, ठीक है। ये मेरा आप लोगों पर भरोसा I think ठीक होगा। अब यहां पर जो आपकी निकली है, अब आपको बताना है कि ये जो आपकी मिनट है ये किसके सेकंडों की संख्या के बराबर है। जरा ऑप्शन में देख लेते हैं। अगर मैं यहां ऑप्शन में देखूं तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग जाओगे तो पहला ही ऑप्शन आपके सामने तीन घंटे दिया हुआ है। तो तीन घंटे अगर आपके सामने ऑप्शन में दिया हुआ है, अगर आप लोग तीन से इसकी करोगे तो क्या आपका दस हजार आठ सौ के मिनट के बराबर निकलेगी जो आपकी सेकंड निकलेगी या नहीं निकलेगी? अगर यहां पर तीन घंटे, जल्दी से बताओ। सिंपल सा करो यार, एक मिनट में साठ मिनट होती है, उसके अंदर साठ सेकंड होती है। सिंपल तीन से करके बताओ इसका। पिछहत्तर, पहली बार बच्चे ने इसका सही जवाब दिया पिछहत्तर। कितना निकल कर आया इसका? निकल कर आया सेवेंटी फाइव डिग्री का बनेगा। कितना? सेवेंटी फाइव डिग्री का बनेगा, ना कि नाइंटी डिग्री का बनेगा आपके सामने, ठीक है। तो बिल्कुल आंसर आपका सेवेंटी फाइव डिग्री आया है, ठीक है। ये आंसर दे दिया करो बीच बीच में यार, पता नहीं क्या करते हो। अब इसके अंदर जो आपका क्वेश्चन था यार, इसके अंदर कुछ नहीं बचा। इसके अंदर आपकी साठ मिनट होती है, साठ सेकंड होती है, देख लेना है आपके इतने के ही बराबर निकलेगा। अगर ये इसको मल्टीप्लाई करके आपका इतने के बराबर नहीं निकले तो समझ लेना आप लोगों ने मल्टीप्लाई के अंदर गलती करी हुई है, ठीक है। जोड़ के देख लेना इसके अंदर, ठीक है। चलो भाई बढ़ते हुए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन के ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डालते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दस हजार आठ सौ, फिर तो ठीक है भाई आपका। फिर अगर आपने दस हजार आठ सौ बताया तो फिर आपका क्वेश्चन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर हम लोग यहाँ पर बढ़ गए, ठीक है। ठीक है, सेवेंटी फाइव आपका हो गया, दस हजार आठ सौ आपने बिल्कुल ठीक लिखा है। अच्छा सेवेंटी फाइव की लाइन लग गई। अब पहले तो नब्बे बता रहे थे, नाइनटी नाइनटी डिग्री बता रहे थे, कहाँ गए नब्बे वाले? <laughs> एक और टाइम का क्वेश्चन देखो। राजू की बस सुबह छह चालीस एम बजे चलती है, उसके घर से बस स्टॉप तक पहुंचने में दस मिनट लगते हैं। यात्रा करने के दिन से पहले उसे सात घंटे की नींद चाहिए। ये क्वेश्चन तो ऐसा लग रहा है जैसे मैंने कभी पिछले जन्म में पढ़ा हो, मतलब मुझे याद आ रहा है आपका, ठीक है। अब जरूर मैंने कहीं ना कहीं इसको पढ़ा हुआ है। अब कहोगे सर पीपीटी में पढ़ा होगा पढ़ने से पहले, नहीं मैंने उससे पहले कहीं इसको पढ़ा हुआ है। यात्रा करने के दिन से पहले उसे सात घंटे की नींद चाहिए, तो उठने के बाद उसे तैयार होने में आधा घंटा लगता है। यदि वह बस स्टॉप समय से पहुंचना चाहता है तो उसे पिछले दिन कितने बजे सोना चाहिए? चलो भाई एक एक करके देखते हैं, जल्दी करो, मेरे से पहले सोल्व करो। राजू की बस सुबह कितने बजे चलती है? छह चालीस पर चलती है। कितने बजे चलती है? सुबह के छह चालीस पर चलती है। उसके घर से बस स्टॉप तक पहुंचने में कितना टाइम लगता है? घर से जो उसको बस स्टॉप है उसके बस स्टॉप तक उसको टाइम लगता है, कितना लगता है यहां पर? कहा है टाइम? दस मिनट। कितना लगता है टाइम? इसको लगता है यहां पर टाइम दस मिनट का टाइम लगता है। यात्रा करने के दिन से पहले उसे सात घंटे की नींद चाहिए, तो सात घंटे की उसको भाई साहब को क्या चाहिए? नींद भी यहां पर चाहिए, ठीक है भाई। उसके बाद क्या कहता है? उठने के बाद उसे तैयार होने में आधा घंटा लगता है, तो ये जो आधा घंटा लगता है, जो तीस मिनट लगती है, ये कब लगती है? उसको उठने के बाद लगती है। किसके लगती है? उठने के बाद लगती है। तो यदि वह बस स्टॉप समय से पहुंचना चाहता है, क्योंकि वहां पर बस उसकी छह चालीस पर चली जाएगी, तो उसे पिछले दिन कितने बजे सोना चाहिए? देखते हैं कितने बजे सोना चाहिए।
ओवरऑल उसको टाइम कितना लग रहा है भाई, घर से बस की दूरी बस स्टॉप पर ही तो जाएगा ना, तो 10 मिनट तो ये हो गई। उसको भाई साहब को 7 घंटे की नींद भी चाहिए, 7 घंटे आपके ये हो गए, ठीक है। उसके अलावा 30 मिनट उसको तैयार होने में लगता है, तो 30 मिनट और 10 मिनट कितनी होगी, 40 मिनट। तो 7 घंटे 40 मिनट, ये पूरी की पूरी प्रोसेस है उसका, 7 घंटे 40 मिनट का उसका प्रोसेस है। और उसको बस कब पर जानी है, यहाँ पर बस जानी है उसकी 6:40 पर उसकी बस स्टार्ट होती है। तो बताओ कितने बजे पहले उसको यहाँ पर सो जाना चाहिए ताकि उस अपनी वो बस को पकड़ ले, अगर ये सब चीज देखे तो। 6:40 का जो आपका टाइम है सुबह का, इसमें से 7:40 घटा दो तो उस टाइम पर उसको सो जाना चाहिए, ठीक है। तो तब वो अपनी बस को यहाँ पर पकड़ सकता है। 6:40 ए एम है, इससे पहले आपके अगर 7:40 घंटे हम लोगों ने घटा दिए तो 6:40 तो यही हो गए, एक घंटा और घटा दो यानी 12 बजे में से एक घंटा घटा दो तो आपका 11 बजे, तो आपका 11 हो जाएगा, 11 पीएम फर्स्ट आंसर आपका ये सही हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं था क्वेश्चन में, बस कितने बजे गया, क्या गया, क्या नहीं गया, बस यही क्वेश्चन को पूछता रहा <laughs> और कुछ भी नहीं है। ऐसे पूछता है कि फलाना वहां से यहाँ इतने बजे गया और फलाना उसके बाद वहां से इतने गया, फलाने ने फलानी ट्रेन को इतने बजे पकड़ लिया, तो फलाना फलाने के साथ वहां पर किस टाइम पर पहुंच जाएगा। तो वहां पर सिर्फ फलाने का आंसर आपको मिलेगा और कुछ नहीं करना, जैसे जैसे देता जाए वैसे वैसे करते जाना। अब इसमें कुछ भी नहीं था करने के लिए, ठीक है। इसमें तो ऐसा भी नहीं था कि मतलब कुछ फॉर्मूले भी आपको बता सकते या कुछ और भी आपको समझा सके, ऐसा भी क्वेश्चन नहीं था मतलब वो, ठीक है। तो ऐसा आता है भैया आपका CTET के एग्जाम में जो मैथमेटिक्स आता है। अब जरा कुछ ज्योमेट्रिकल शेप्स के बारे में, कुछ ज्योमेट्रिकल फिगर्स के बारे में बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के बारे में बात कर लेते हैं। इनको यार एक तो मैंने आपको बताया था इनके जो फंडामेंटल कंसेप्ट है वो याद रख लेना, इनकी जो प्रॉपर्टीज होती है, ठीक है, और इनके फॉर्मूले आप लोग याद कर लेना, यहां से आपको चीज देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब देखिए मेरे सामने दिया हुआ है स्क्वायर, अब आप सभी को पता है स्क्वायर क्या होता है, आमने सामने की ओ, जिसकी सभी साइड आपकी इक्वल होती है स्क्वायर होता है। रेक्टेंगल आमने सामने इसकी साइड आपकी इक्वल रहती है, जिसकी आपका एक और दिया हुआ है, आपका क्यूब यहाँ पर दिया हुआ है। अब देखिए इनके फॉर्मूले आप लोग यहाँ पर याद कर लेना, इन फॉर्मूले से आपका सवाल सोल्व हो जाएगा। अगर आपका स्क्वायर का पूछा हुआ है एरिया, स्क्वायर का आपको एरिया पूछा हुआ है, ठीक है, यानी वर्ग का आपको क्षेत्रफल पूछा है, तो होता है आपका साइड का स्क्वायर, जो भी आपकी साइड दी हो इसका स्क्वायर कर दो। अगर यहां पर दिया आपको पेरीमीटर परिमाप, तो वो होता है आपका four A, four into A, A का मतलब होता है आपका साइड, तो चार की मल्टीप्लाई साइड से आप लोग यहां पर कर दीजिए। आगे दिया आपका रेक्टेंगल, रेक्टेंगल का एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है आपका लेंथ इंटू ब्रेथ, क्या होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, जो आपकी लेंथ और जो आपकी ब्रेथ हो उनको आपस में मल्टीप्लाई कर दो। अगर इसका पेरीमीटर आपसे पूछे वो होता है आपका टू एल प्लस बी, इसका पेरीमीटर निकालने का फॉर्मूला होता है आपका, ठीक है। अगला आपका वॉल्यूम पूछा है आपका क्यूब का, तो वॉल्यूम क्यूब का क्या होता है, साइड की क्यूब होती है। अगर इसका सरफेस एरिया पूछ ले तो आपका सिक्स ए स्क्वायर होता है। इन फॉर्मूले को देख लेना, इन फॉर्मूले पे डेफिनेटली हर बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, हर बार। और इन दो भाई साहब पे तो ऐसा हो ही नहीं सकता इन पर क्वेश्चन एग्जामिनर ना पूछे, अलग अलग पूछ लेगा या दोनों को एक साथ में क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा, ठीक है, लेकिन पूछेगा जरूर, ठीक है। अब देखिए जरा एक क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, अब जरा इसको करते हैं, बड़ा सदाबहार क्वेश्चन है, मैंने कई बार करवाया भी हुआ है आपके सामने, इसके ऊपर यहां पर नजर डालते हैं, करो मेरे साथ, सोल्व करो जल्दी, मेरे से पहले इसका आंसर निकालो।
एक वर्ग का परिमाप 120 सेंटीमीटर है। वर्ग मतलब स्क्वायर, एक स्क्वायर का जो आपका परिमाप दिया है कितना, 120 सेंटीमीटर आपको दिया है। किसी आयत की जो लंबाई है इस वर्ग की भुजा की दो गुनी है। अब हमें इसकी भुजा निकालनी पड़ेगी। देखिए इसका मैंने आपको पेरीमीटर का क्या फॉर्मूला बताया था, फोर ए, फोर इंटू ए। पेरीमीटर यानी परिमाप कितना दिया हुआ है 120, कितना दिया है 120, तो 120 is equal to four A, तो ए इज इक्वल टू चार तिया बारह तीस, तो ये तीस आ जाएगी, इसकी साइड आ जाएगी, क्या आ जाएगी ये तीस, इसकी साइड यहां पर देखने को मिल जाएगी, जो आपकी तीस साइड आ जाएगी, ठीक है। अब इसने कहा है कि किसी आयत की जो लंबाई यानी लेंथ है इस वर्ग की साइड की दुगुनी है, यानी कोई आपके सामने रेक्टेंगल दिया हुआ है और इस रेक्टेंगल की लेंथ जो है लंबाई इस वर्ग की भुजा की दोगुनी है, यानी इसकी दोगुनी है। लेंथ क्या है इसकी, लेंथ इसकी दोगुनी यानी साठ हो जाएगी, ठीक है। आयत का परिमाप 156 सेंटीमीटर है। अब देखिए आयत के परिमाप का फॉर्मूला क्या बताया था, आयत के परिमाप का फॉर्मूला बताया था आपको टू एल प्लस बी, क्या बताया था, टू एल प्लस बी। अब जरा इसको सोल्व कर दो आप लोग। परिमाप पेरीमीटर आपको कितना दिया हुआ है एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन is equal to आपको क्या दिया है, यहां पर सोल्व करता हूं। परिमाप आपको दिया है एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन is equal to two, L कितनी है, एल आपको दी हुई है साठ, एल दी है साठ प्लस बी हमको निकालनी है, ठीक है। निकाल दो एक सौ छप्पन is equal to दो की साठ से करेंगे एक सौ बीस प्लस टू की बी से करेंगे टू बी। एक सौ छप्पन में से एक सौ बीस गए, कितने बचे आपके छह, पांच में से दो गए आपके तीन, छत्तीस आपके बचे, ठीक है। और टू बी, तो बी की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई, बी की वैल्यू निकल कर आपकी अट्ठारह, कितनी निकल कर आ गई अट्ठारह। तो लेंथ तो इसकी कितनी है साठ, लेंथ कितनी है रेक्टेंगल की साठ है, और ब्रेथ कितनी है आपकी अट्ठारह है। तो इसका एरिया क्या बताया था मैंने आपको, एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या बताया था, लेंथ इनटू ब्रेथ, क्या बताया था, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो आप लोग अट्ठारह की और अपना साठ की मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ जाएगा, अट्ठारह की और साठ की मल्टीप्लाई कर दो तो आंसर आपका यहां पर निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका इस प्रकार से आंसर है। अट्ठारह के चौवन आयत और वर्ग, नहीं नहीं इसने क्वेश्चन पूछा है, आगे क्वेश्चन पूछा भाई आयत और वर्ग के क्षेत्रफलों में अंतर पूछा है, वही तो मैं सोचूं ऑप्शन में क्यों नहीं है। देखिए आयत का जो क्षेत्रफल है, एरिया है, वो तो निकल कर आ गया अट्ठारह चिका चौवन पांच सौ चालीस, कितना निकल कर आया पांच सौ चालीस, ठीक है। और इसका कितना निकल कर आया था, इसका निकल कर का एरिया क्या आया, इसका हमने अभी निकाला ही नहीं है, तो इसका एरिया निकाल लो। इसकी साइड कितनी थी, तीस थी, तो इसकी साइड का स्क्वायर होता है, क्या होता है, ए का स्क्वायर होता है, तो ये हो जाएगा आपका तीन तिया नौ, कितना हो जाएगा आपका नौ सौ यहां पर हो जाएगा, ठीक है। अब जरा इसका आप लोग निकालिए, आ, मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं मल्टीप्लाई में कुछ ना कुछ इसकी गड़बड़ी हुई है, एक बार जरा देखते हैं यार कहां पर हुई है, क्योंकि मल्टी इसमें से इसको घटाएंगे तो आपका चार सौ कुछ आ रहा है, जबकि आना चाहिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग इतना, ठीक है। एक बार दोबारा क्वेश्चन देते हैं, वर्ग का परिमाप आपका एक सौ बीस है, तो वर्ग का परिमाप फोर इंटू ए बराबर एक सौ बीस, तो ए से हो जाएगा चार तिया बारह और उसके बाद जीरो, तो ए आ गई, साइड आ गई हमारी तीस आ गई, एरिया आ गया हमारा नौ सौ, हमारा एरिया आ गया, ठीक है। चलो नौ सौ भी आ गया। अब इसने दिया हुआ है आपके सामने आयत का जो परिमाप है, आयत का जो पेरीमीटर है वो आपका एक सौ छप्पन है। कितना है वो आपका दिया है एक सौ छप्पन दिया है आपके सामने, और आपके सामने दिया है आयत की लंबाई इस वर्ग की भुजा की दुगुनी है। तो भुजा कितनी आई थी इसकी, भुजा आई थी तीस, ये इसकी तीस साठ है, तो साठ प्लस लेंथ प्लस बी, ठीक है। एक सौ छप्पन बराबर छह दूनी बारह, एक सौ बीस प्लस टू बी, उसके अलावा एक सौ छप्पन में से एक सौ बीस गए तो आपके छत्तीस बचे, और छत्तीस में से टू बी तो अट्ठारह दूनी छत्तीस तो आपके अट्ठारह बचे। तो अट्ठारह और ब्रे, वो कितनी आई थी इसकी लेंथ, लेंथ थी आपकी साठ थी, अट्ठारह चिका चौवन, नहीं नहीं यार एक सेकंड, ये भाई यहाँ पे रुको, जीरो आठ छह अड़तालीस का आठ का हासिल चार छह कम छह और एक सात, <laughs> अट्ठारह चिका चौवन चौवन करे जा रहा हूँ यार, अट्ठारह का पहाड़ ही भूल गया। <laughs> यहाँ पर गलती हुई है भाई आपकी, ठीक है। तो ये गलती यहाँ पर हुई है, ठीक है। तो आपका ये आएगा आठ अड़तालीस का आठ का चार छह चार एक दस, ठीक है। तो यार ये गलती यहाँ पर हुई है, अट्ठारह का पहाड़ा गलत बोल दिया, अट्ठारह चिका चौवन कर दिया मैंने, ठीक है। अट्ठारह तीन चौवन की जगह आपका इसका कर दिया, ये गलती है। अब ये जो इसका एरिया निकल कर आया और ये जो इसका एरिया निकल कर आ गया, इसका आपका आ, वो कर देना, माइनस कर देगा, आंसर आपका निकल कर आ जाएगा, ठीक है। देखो अट्ठारह का जो पहाड़ा होता है, ठीक है, तो अब अट्ठारह का पहाड़ा कौन याद करता है और अब कहाँ तक याद रहेगा ये अट्ठारह का पहाड़ा, दस ग्यारह बारह, बारह तक के बस मुझे आता है, अट्ठारह का नहीं आता, ठीक है। तो पहाड़े की वजह से आपका एक कंफ्यूजन हुई थी, और बाकी इसके अंदर आप लोग इसको जब घटाओगे तो आंसर आपका निकल कर आ जाएगा, जिसके अंदर आपका आंसर निकल कर आया, ठीक है। फोर्थ आंसर सही है, बिल्कुल सही है। मेरे फोन की बैटरी भी डाउन हो गई, वही तो सर सबसे बोल लेते भाई, मैं क्या करूं है। हाँ हाँ, इनका मतलब सब्सट्रैक्शन करके आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। वही तो तब से बोल रहा हूँ सर। <laughs> चलो भाई अट्ठारह चिका भाई चौवन नहीं होते, <laughs> अट्ठारह चिका चौवन नहीं होता, अट्ठारह ते चौवन होता है। तो अट्ठारह चिका मैंने बता दिया, क्या बता दिया, अट्ठारह इंटू सिक्स बता दिया मैंने, ठीक है। अरे भाई बुद्धि, चलो अब दोबारा पहाड़े याद करने पड़ेंगे, बीस तक का तो कम से कम करनी चाहिए याद, ठीक है। पहले याद करे थे बीस तक के याद थे, बीस क्या पच्चीस तक याद थे, लेकिन अब उसको भूल गए, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक और स्क्रीन पर क्वेश्चन है। एक तार को मोड़कर एक आयत बनाया गया, क्या करा, कोई एक तार ले लिया, उससे आपका आयत यानी रेक्टेंगल बनाया गया, जिसका परिमाप, जिसका पेरीमीटर 20 सेंटीमीटर है। इसका परिमाप कितना दे दिया, इसका परिमाप दे दिया आपको 20 सेंटीमीटर दे दिया। उसी तार को फिर से मोड़कर एक वर्ग बनाया गया, मतलब ये जिस तार से आपका रेक्टेंगल बना इसी को मोड़कर फिर आपका एक स्क्वायर बना दिया, ठीक है।
और इस वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? देखो जब तार की क्वांटिटी सेम है, इस जो इसका पेरीमीटर है फिर वही इसका पेरीमीटर होगा, तो इसका पेरीमीटर भी कितना होगा? इसका पेरीमीटर भी आपका कितना होगा? 20 सेंटीमीटर होगा। तो पेरीमीटर का इसका फॉर्मूला क्या है? पेरीमीटर का फॉर्मूला है फोर इंटू ए, ठीक है, four into A equal to बीस, तो क्या आ जाएगी ए की वैल्यू पांच निकलकर यहां पर आ जाएगी। क्या आ जाएगी? पांच। पूछा क्या है? वर्ग का क्षेत्रफल यानी एरिया पूछा है आपके स्क्वायर का, तो एरिया स्क्वायर का क्या होता है? साइड का स्क्वायर यानी पांच का स्क्वायर यानी कि पच्चीस आंसर यहां पर आ जाएगा। सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, ठीक है भाई, बिल्कुल ठीक है, आपने 25 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया यहाँ पर, बिल्कुल ठीक यहाँ पर दिया, ठीक है। चलो भाई आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया एक और क्वेश्चन लिया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सी त्रिभुज की भुजाएं नहीं होती? बताओ भाई, ट्रायंगल की आपकी शेप नहीं होती, इनमें से आपको बताना है कौन सी ट्रायंगल की शेप नहीं होती। तीन आपको यहां पर दी हुई है, भुजाएं दी हुई है, तीन आपकी साइड दी हुई है, ठीक है। अब देखिए त्रिभुज की जो आपकी भुजाएं होती है, त्रिभुज का आपको पता है एक सौ अस्सी डिग्री का जो आपका कोण होता है टोटल, दो जो उसमें जो त्रिभुज की जो दो साइड होती है, तो जो आपकी दो साइड होती है ना, वो आपकी दूसरे वाली से क्या होनी चाहिए? बड़ी होनी चाहिए या छोटी होनी चाहिए। अगर आपने बड़ी छोटी का कंसेप्ट समझ लिया तो समझ लेना इसका आंसर आपका निकल कर आ गया, ठीक है। जो त्रिभुज का आपका टोटल एंगल होता है, शुरू में दो साइड दी हुई है, तीन और चार यानी सात, तो सात इससे क्या है? बड़ी है। क्या है? सात इससे बड़ी है। अगर ये बड़ी है तो क्या आपकी ये त्रिभुज की भुजाएं होगी? अगर तीन साइड आपको इस प्रकार से दे दी जहां पर दो साइडों का जो योग आया, कितना? दो साइडों का जो योग आया वो तीसरी साइड से बड़ा आया आपका, या छह और छह कितना होगी? बारह हो गई, और ये छह होगी, तो ये भी क्या आई है? ये भी आपकी बड़ी आई है, यानी दो साइड का जो योग आया है वो आपका तीसरी साइड से बड़ा आया है। अगर मैं तीसरी को देखूं, सात और सात चौदह, और ये आ गई आपकी पंद्रह, और ये आया आपका छोटा, ये क्या है आपका छोटा, और बारह और पंद्रह आपका हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, और ये आपका क्या है? ये भी आपका बड़ा आया। अब देखो सिंपल सा आपको पता लग गया होगा, अगर दो साइड का योग आपके तीसरी साइड से छोटा होगा तो समझ लेना वो आपकी त्रिभुज की भुजाएं आपकी नहीं हो सकती आपकी, ठीक है। तो आंसर आपका थर्ड से हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते भाई आपके नेक्स्ट टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने अगला टॉपिक स्क्रीन पर जो आपको दिया हुआ है, ठीक है। ये आपके सामने अगला टॉपिक है, ठीक है भाई। अच्छा बताना, आ, बिना देखे और बिना बिना सोल्व करे बताओ, अट्ठारह अट्ठे कितना होता है, जरा बता। <laughs> अट्ठारह अट्ठे बताओ जल्दी से, माइंड के अंदर कुछ मत सोचना, देखना किसी को पता है कि इसका सही प्रकार से नहीं पता, ठीक है। अब देखिए आपका टाइम का क्वेश्चन आ गया, या तो एग्जामिनर यहां पर कोई आपको रेल की सिचुएशन दे देगा, या तो एग्जामिनर कोई आपको रेल की सिचुएशन दे देगा, या फिर सीधा आपको यहाँ पर कोई भी बोट दे सकता है। क्या दे सकता है? कोई भी आपको बोट यानी कि नाव दे सकता है, या कुछ भी आपको ऑटो दे देगा, ठीक है, ऑटो दे देगा, कुछ भी मतलब आपको इस प्रकार के व्हीकल्स दे सकता है। और उसके बाद पूछ सकता है कि भाई इसका डिस्टेंस इतना, टाइम इतना है, तो उसकी स्पीड कितनी आएगी। जैसे आप लोगों ने इसके बारे में पढ़ा होगा अपनी ईवीएस की क्लास के अंदर, किसके अंदर पढ़ा होगा? इसके अंदर आप लोगों ने पढ़ा होगा ईवीएस की क्लास के अंदर, इसके बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा। अब ईवीएस की क्लास के अंदर आप लोगों ने देखा है ना कि कोई ट्रेन जो है गुजरात से आ, मतलब केरल गई, ठीक है, इस प्रकार से क्वेश्चन दिया रहता है। तो उसमें एग्जामिनर फिर पूछता है कि उसकी एवरेज स्पीड क्या है। क्या पूछता है उसकी? फिर पूछता है कि उसकी एवरेज स्पीड क्या है। इस प्रकार का क्वेश्चन आप लोगों ने ईवीएस के अंदर जरूर देखा होगा। ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में मैथमेटिक्स के अंदर भी आपको देखने को मिलता है। एक क्वेश्चन वहां भी आएगा, एक क्वेश्चन यहां भी आएगा। तो सिंपल सा आपको एक फॉर्मूला आपको पता ही है, आपको फॉर्मूला पता है, स्पीड का फॉर्मूला पता है, यानी जो स्पीड होती है, चाल होती है, तो चाल बराबर क्या होती है? चाल बराबर होती है आपकी दूरी बटे समय। क्या होती है चाल बराबर? चाल बराबर होती है आपके सामने दूरी बटे समय, आपके सामने चाल होती है, ठीक है। यानी स्पीड का फॉर्मूला आपका डिस्टेंस अपॉन टाइम का होता है। इसको देख लेना, बस आपके समझ में आ जाएगा। उसके अलावा कभी भी आपको आ, किलोमीटर पर आवर में दिया रहता है और एक दिया रहता है आपको मीटर प्रति सेकंड में। जब भी एग्जामिनर आपको क्वेश्चन को कन्वर्ट करने के लिए कहे, जो आपका टाइम है, फिगर आपके सामने है, उसको कन्वर्ट करने के लिए के लिए कहे किलोमीटर पर आवर में, तो आप लोग अट्ठारह बटा पांच से उस नंबर को डिवाइड कर देना। मीटर पर सेकंड में पूछे तो उसको पांच बटे अट्ठारह से आप लोग यहाँ पर डिवाइड कर देना। इस प्रकार से आपकी जो भी वहां पर क्वेश्चन पूछा होगा वो आपके सामने निकल कर आ जाएगा, ठीक है। अब जरा मैं क्वेश्चन ले लेता हूं। एक क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है। देखिए ध्यान से देखना, क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, सोल्व करो साथ के साथ। योगेश 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से दौड़ता है, तो यहां पर चाल दे दी, यहां पर क्या दे दी? चाल दे दी, यानी स्पीड दे दी, कितनी दे दी? 30 किलोमीटर पर आवर की यहां पर चाल दे दी। और किसी दौड़ को पांच मिनट में पूरी कर लेता है, तो टाइम यहां पर दे दिया, क्या दे दिया? टाइम यहां पर दे दिया, बट दिया पांच मिनट में, ठीक है, पांच मिनट में टाइम दिया है। तो हमको इसको किलोमीटर पर आवर को किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा? मीटर पर सेकंड में यहां पर कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि उसने पूछा दौड़ की लंबाई मीटर में कितनी होगी, तो दौड़ की उसने लेंथ पूछी है, मीटर में पूछी है, तो जो किलोमीटर पर आवर है उसको मीटर प्रति सेकंड के अंदर हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए मैंने आपको क्या बताया, तीस को मल्टीप्लाई आपको किससे करना है, इससे मल्टीप्लाई करना है आपको पांच बटे अट्ठारह से आप लोगों को इसको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। और मीटर पर सेकंड के लिए ये आपका किसमें कर देना, इसको आप लोग साठ से कर देना, तो आपका टाइम निकल कर आ जाएगा, ठीक है। अब जरा देखते हैं, छह अट्ठारह, छः पंजे तीस, उसके अलावा पांच पंजे पच्चीस, पच्चीस बटे तीन, ये कितना निकल कर आ गया पच्चीस बटा तीन, ये आपके सामने निकल कर आ गया। और टाइम आपको कितना दिया हुआ है, टाइम आपको दिया हुआ है तीन सौ, आपके सामने टाइम दिया हुआ है, कितना दिया है तीन सौ आपके सामने टाइम दिया हुआ है, सीधा आपके सामने आंसर निकल कर आ गया। तो क्या आप लोग भी यही आंसर आपका निकल कर आया है जो मैंने दिया आपका, तीन से गया आपका सौ और पच्चीस के सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा पच्चीस सौ, ठीक है। तो क्या आपका भी यही आंसर है जो मेरा आंसर यहाँ पर आया, ठीक है। ठीक है सर, CTET पेड बैच में मॉक टेस्ट सबमिट नहीं हुए है, ठीक है, आपके सबमिट हो जाएंगे जब आप मॉक टेस्ट को उसको पूरा सोल्व कर लेते हो ना, तो उसके नीचे ऑप्शन आता है उसको सबमिट करने का, उसको सबमिट कर लो। मे भी आपके साथ नेट के अंदर दिक्कत हो, एक बार टीम को मैसेज डाल देना, ठीक है, कि क्या आंसर इसके अंदर आपका आया। सी इसके अंदर आया भाई आपका पच्चीस सौ पचास, पच्चीस के सौ से मल्टीप्लाई करेंगे पच्चीस सौ आएगा गदो इसके अंदर आपका, ठीक है। चलिए, तो ये आपकी भाई जो मैथ्स की जो मैराथन क्लास थी वो कंप्लीट होगी। और मैथ्स की मैराथन क्लास के अंदर आ, दो क्वेश्चन आप हमारे जो है आ, रहे आपके अट्ठारह तीन चौवन और एक क्वेश्चन वो आपने जो डिस्ट्रीब्यूशन का था तो उसको आप लोगों के लिए होमवर्क दे दिया, घर से काम दे दिया, बस आपको उसके अंदर मल्टीप्लाई करके और उसको काट पीट करके आपका आंसर आ जाएगा, वरना पूरी मैराथन क्लास आज आपकी कंप्लीट हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर होती है आपकी मैराथन क्लास कंप्लीट। अब यार बस आपकी इंग्लिश की बची है, अब आपकी इंग्लिश की बची है जो मैं आपकी कराऊंगा, ठीक है, ये मैराथन क्लास बची है, वरना सभी मैराथन क्लास मैंने आपकी कंप्लीट करा दी है, ठीक है। आप लोग देख ही रहे हो यार, मतलब कितनी मैराथन क्लास के अंदर कितनी मेहनत लगती है, कितने घंटे घंटे पढ़ाना होता है। सबसे बड़ी बात है पढ़ाने के अंदर दिक्कत नहीं है, सबसे बड़ी बात यह रहती है इसको मटेरियल को तैयार करने में एक एक कंटेंट वाइज चीजें लेनी पड़ती है, टॉपिक वाइज चीजें लेनी पड़ती है, ताकि आप लोग इजीली उसको समझ पाओ, ठीक है। तो इसमें बहुत मेहनत लगती है और हमारा जो सफर है आप लोगों ने देखा किस प्रकार से हमने उसको कंप्लीट भी करा, जो कमिटमेंट था वो आपके लिए करा, ठीक है। तो इसको मैराथन क्लास आप लोग देख लेना, यूट्यूब पर सर्च मार लिया करो, सर्च मारने के बाद जो भी मैराथन क्लास आप लोग देखना चाहे, सीडीपी, ईवीएस, मैथमेटिक्स, हिंदी, जो भी, उसके बाद बाद में मेरा नाम लिख दिया करो बाई सचिन सर या बाई SACHIN ACADEMY आपको मिल जाएगी, ठीक है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि CTET का एग्जाम पास होने के बाद फिर आप लोगों को आगे की भी तैयारी करनी है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कोई सवाल और क्वेश्चन पूछ सकते हो, जो बच्चे पूछ रहे थे कि सर उसके अंदर जैसे कुछ कंटेंट का या कुछ मॉक टेस्ट वो लोग प्रैक्टिस करो, तो आप लोग एप्लीकेशन के ऊपर उसको जाके देख सकते हो, ठीक है। ठीक है भाई, पूछिए अब आपका क्या क्वेश्चन है। ठीक है आ, सर संस्कृत की मैराथन क्लास करा दीजिए। देखिए यार, संस्कृत और हिंदी या कोई भी लैंग्वेज हो, इसके अंदर जो टॉपिक रहते हैं ना वो बिल्कुल कॉमन रहते हैं। अगर आप मेरी हिंदी वाली जाके देख लोगे तो आपकी संस्कृत की बिल्कुल टेंशन खत्म हो जाएगी। इतना बढ़िया तरीके से मैंने उसको बनाया था हिंदी की मैराथन क्लास को, बिल्कुल प्रॉपर टू the point आपके जो आपके सब्जेक्ट में नए पैटर्न के अकॉर्डिंग चीजें देखने को मिल रही है। तो नए पैटर्न के अकॉर्डिंग ऐसी ऐसी चीजें मैंने उसके अंदर बताई हुई है जिससे आप लोग बड़ी इजीली कर दोगे, हिंदी को भी, संस्कृत को भी, या कोई भी आपकी लैंग्वेज हो, ठीक है, उसको आप लोग एक बार देख लीजिए, ठीक है। ठीक है भाई, thank you भाई, हाँ ठीक, हाँ लव you all भाई, लव you.
ठीक है। आ, सर फ्री मॉक टेस्ट, हाँ आज कितनी तारीख है भाई? सोलह तारीख है आज, तो मैं आपको कल या परसों के अंदर, ठीक है, आ, मैंने उसके ऊपर करवा दिया है, तो कल या परसों के अंदर आपको दे दूंगा, जो आपके लिए, चाहे आपका पेपर वन पेपर टू कोई भी हो, ठीक है। ठीक है भाई आपका, ठीक है। You are the best teacher, thank you so much sir. Sir अब इंग्लिश का क्लास कब होगी? आ, कल हो जाएगी आपकी इंग्लिश की क्लास, ठीक है। एक बार मैं बता दूंगा, कल हो गया परसों होगी, लेकिन संभावना है कल ही आपकी, ठीक है। ठीक ठीक, हाँ वो जो आपका वो लड़कों लड़कियों का था वो वो क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, वो नंबर में दिक्कत रहेगी। <laughs> सिचुएशन ऐसी आई भाई उस टाइम पर हंसी छूट गई, उसको आप लोग देख लेना एक बार, जो लड़के लड़कियों वाला था आपका, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन बारह, क्वेश्चन बारह में क्या है भाई आपका? बारह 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 कहा गया बारह? एक सेकंड भाई अभी देखता हूँ आपका बारह। दो बच्चों ने पूछा सर बारह, अरे आजा भाई आजा आजा। बारह जो है दो न्यून कोण करने से एक सम कौन सा होता है, तो ठीक तो भाई आपका, यही तो आपका नेगेटिव होगा इसके अंदर, आपका सेकंड तो है इसके अंदर कुछ है, तो यही तो आपका नेगेटिव है इसके अंदर, दो न्यून कोणों का योग सदैव एक सम कोण से आपका कम होता है, ठीक। तो मैंने दो ही तो बताए थे इसके अंदर, इसके अंदर तो बताओ कुछ भी नहीं था ऐसा पूछने के लिए। चलिए और तो कुछ नहीं आपका यहाँ पर आपकी, फिर मैं मैराथन क्लास को आपकी कंप्लीट करता हूँ। यहाँ पर आपकी टोटली कंप्लीट हो गई मैराथन क्लास, ठीक है। ठीक है भाई, ठीक, thank you thank you thank you, ठीक है ठीक है भाई। चलिए फ्रेंड, ये पेपर वन की थी भाई आपकी, जो आप लोग पूछ रहे हो सर ये पेपर टू की है, ये पेपर वन की मैराथन क्लास आपकी, ठीक है। आप पेपर टू की नहीं है, पेपर टू का आपका अलग सिलेबस आपका दिया रहता है, उसको आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। तो ये पेपर वन की थी आपकी, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो यही खत्म मैं करता हूँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, ठीक है। तो इसको आप लोग ग्यारह हजार ग्यारह सौ को अंकों में लिखो। अब ये काम मुझे करना पड़ेगा अंकों में लिखने का। चलो ये तो आज के क्वेश्चन में भी नहीं था, ये तो आज का क्वेश्चन होता दस करोड़ वाला कुछ क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन वैसे ये ग्यारह हजार को अंकों में लिखो, शब्दों में लिखो, ये मतलब ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, जो मैंने ऑलरेडी आपको ऊपर करा दिया है, ठीक ठीक है। चलिए फ्रेंड्स मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक पढ़ते रहना, ध्यान रखना, गुड नाइट, टेक केयर।